हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल ज्ञान प्लस पर। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के तरफ से राजस्व लेखपाल के करीब आप बात करने, हम बात करें तो करीब बावन सौ पदों का उनको स्वीकृति मिल चुकी है, लेकिन अभी इसमें पदों की संख्या में बढ़ोतरी होगी। इसके अलावा राजस्व लेखपाल के बाद चकबंदी लेखपाल की भर्ती जो कि पिछले साल आई थी, लेकिन किसी वजह से विवादों में पड़ गई, जिस वजह से उसको वापस ले लिया गया था। तो राजस्व लेखपाल की आपको अपनी तैयारी जांचने के लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा भीड़ होने वाली है राजस्व लेखपाल में, करीब 20 लाख तक फॉर्म भरे जाएंगे और पदों की संख्या करीब 6000 के आसपास रहेगी। तो कंपटीशन बहुत हाई लेवल का रहेगा। तो आप अपनी तैयारी को कैसे जांचेंगे, कैसे परखेंगे, इसके लिए राजस्व लेखपाल के जो प्रीवियस पेपर हुए हैं उनको सॉल्व करना बहुत ज़रूरी है। तो राजस्व लेखपाल 2015 में प्रीवियस पेपर हुए थे, प्रीवियस 2015 में दो शिफ्ट में पेपर हुए थे, क्योंकि वहाँ पे भी संख्या बहुत ज़्यादा थी 2015 में। प्रथम पाली का पेपर हम पहले सॉल्व करेंगे, जो कि 13 सितंबर 2015 को परीक्षा संपन्न हुई थी। तो इसको हम देख लेते हैं, उसके बाद हम ये पेपर करने के बाद हम अगला पेपर लेकर आएंगे। तब तक इसको हम देखते हैं। चलिए शुरू करते हैं प्रश्न नंबर एक से। इसमें आप सभी को पता है कि हिंदी रहेगा, मैथ रहेगा, जीएस रहेगा, उसके अलावा आपका ग्रामीण परिवेश रहेगा। चार सेक्शन रहेंगे बीस बीस प्रश्न के। तो यहाँ से देखिए प्रश्न नंबर एक आपकी स्क्रीन पे ये आ रहा है। तो प्रश्न नंबर आपके स्क्रीन पे यहाँ से ये शुरू हो गया है। देखिए प्रश्न नंबर एक है आपके सामने, क्या है, खिसिया जो लोकोक्तियाँ हैं उनको लोकोक्तियाँ तथा मुहावरे हैं उनके सही अर्थ निकालने हैं। पहला प्रश्न क्या है, खिसियानी बिल्ली खंभा नोचे। इसका क्या होगा, खिसियानी बिल्ली जब खंभा नोचती है तो चार ऑप्शन आपके सामने हैं। अपनी शर्म छिपाने के लिए व्यर्थ झुंझलाना, अपने से बड़ों पे क्रोध करना, कायरतापूर्ण व्यवहार करना, किसी बात को शर्मिंदा होकर क्रोध करना। तो यहाँ पे क्या होता है कि अपनी शर्म छिपाने के लिए क्या करते हैं लोग, दूसरे बहाने बनाते हैं। इसी प्रकार से कहा गया है खिसियानी बिल्ली खंभा नोचे। जब लोग अपनी शर्म को छुपाने के लिए कई बहाने बनाते हैं, गुस्साने लगते हैं, तो वही एकदम इसका सटीक आंसर, यानी कि इसका आंसर जो होगा ए होगा। आगे हम बात करते हैं यहाँ पे प्रश्न नंबर दो आपकी स्क्रीन पे ये रहा। प्रश्न नंबर दो क्या है, काठ की हाड़ी बार बार नहीं चढ़ती है। काठ की हाड़ी बार बार नहीं चढ़ती का मतलब क्या है, इसमें क्या होगा आपका चार ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर हम आपके सामने स्क्रीन पे ये रहा। इसका एक्सप्लेनेशन भी हमने नोट करके रखा है जिससे कि आपको दिक्कत ना हो, समझने में आसानी हो। तो इसका सही आंसर होगा छल कपट का व्यवहार हमेशा नहीं चलता है। छल कपट का व्यवहार नहीं चलता है, यानी कि जब आप किसी को धोखा देते हैं तो वो बार बार आप धोखा नहीं दे पाते हैं, दो बार तीन बार क्या होता है, आप धोखा दे लेंगे, लेकिन चौथी बार क्या होगा, आप पकड़ा जाएंगे। इसी प्रकार से ये काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती है का अर्थ होगा छल कपट व्यवहार हमेशा नहीं चलता है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर तीन आपके सामने स्क्रीन पे ये रहा है। प्रश्न तीन और चार के विलोम बताना है आपको। तो यहाँ पे क्या है, कृश का विलोम क्या होगा। कृश का जो विलोम होगा उसमें आपका एक विटप है, विटप आपका कृश का विलोम नहीं होता है, केश बाल का विलोम होता है, भाव भी आपका नहीं होगा, यानी कि बी यानी कि हष्ट पुष्ट सही होगा। देखिए कृश का विलोम हष्ट पुष्ट आपका सही आंसर होगा, यानी कि बी ऑप्शन सही होगा। आगे हम बात करते हैं प्रश्न नंबर चार की ओर। अल्पज्ञ का विलोम क्या होगा? अल्पज्ञ का विलोम होगा सर्वज्ञ होगा। देखिए अल्पज्ञ का विलोम सर्वज्ञ होगा, ये सही आंसर यानी कि आपका सही आंसर ए होगा आपकी स्क्रीन पे ये रहा, अल्पज्ञ का सही आंसर जो है सर्वत्र होगा। आगे हम बढ़ेंगे प्रश्न नंबर पाँच की ओर। तो प्रश्न नंबर पाँच आपकी स्क्रीन पे ये रहा। खूंटी शब्द का बहुवचन बताइए। खूंटी शब्द का बहुवचन बताने के लिए देखिए क्या होगा, खूंटियां होगा, खूंटियों नहीं होता है। देखिए जब आप हिंदी पढ़ेंगे तो हिंदी में जो बहुवचन बनाने के हैं वो कई वे हैं, उसमें कहीं या लगता है, कहीं ई लगती है, कहीं और चीज़ें लगती हैं, तो ये सारी चीज़ें होती हैं, तो ये सारे हो जाएंगे। अब प्रश्न नंबर छठवां क्या हो जाएगा, इसको आप यहाँ पे देख सकते हैं। प्रश्न नंबर छठवां आपकी स्क्रीन पे है, निम्नलिखित अनेकार्थी शब्द का दूसरा अर्थ बताइए। अनेकार्थी शब्द का दूसरा अर्थ क्या होगा, यानी कि अनेक अर्थ, इसमें से यहाँ से प्रश्न बन रहा है कि एक शब्द के अनेक अर्थ आप पढ़े हैं, तो वहाँ पे देखिए अज और अजन्मा, यहाँ पे दो शब्द हैं, तो इसका अर्थ क्या होगा, इसका अर्थ होगा आपका अज अजन्मा का जो सही अर्थ है इसमें मृत्यु ना होना अर्थात ईश्वर, जिसकी मृत्यु नहीं होती है वो क्या होता है, ईश्वर हो जाता है, अमर हो जाता है। और दुनिया में ईश्वर एक ही है, यानी कि ईश्वर अमर होता है, ईश्वर कभी मरते नहीं हैं। तो ये हो गया। प्रश्न नंबर सेवन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध है? तो निम्नलिखित में से देखिए आपका प्रतिनिधि, प्रतिनिधि, निधि, तो ये गलत है पूरी तरह से। प्रतिनिधि ये भी गलत है आपका, प्रतिनिधि ये भी गलत है, यानी कि प्रतिनिधि यानी कि तीनों में जो है छोटी ई की मात्रा होती है, तो प्रतिनिधि आपका क्या होगा, ये सही होगा। आगे हम बढ़ते हैं प्रश्न नंबर एट की ओर। एट और आठ और नौ आपका सेम प्रकार का, यहाँ पे आप पढ़िए और देखिए स्क्रीन पे क्या है। तो प्रश्न नंबर आठ और नौ के वाक्यों में से कुछ में त्रुटियां हैं। त्रुटि वाले वाक्य के जिस भाग में त्रुटि हो उसके अनुरूप अक्षर ए बी सी वाले वालों को गोला करें और कोई त्रुटि ना हो तो डी वाले पे गोला करें। तो इसमें देखिए, चलिए हम यहाँ पे देखते हैं क्या है। विद्यालय में जलपान को उत, का उत्तम प्रबंध है, कोई त्रुटि नहीं है। अब देखिए इसमें आपको चार ऑप्शन दिए हैं विद्यालय में, यानी कि ये आपका ए हो जाएगा, ये बी हो जाएगा, ये सी हो जाएगा, डी। तो यहाँ पे आपको देखना है क्या सही है। विद्यालय में जलपान को तो होता नहीं, देखिए साफ साफ आपके सामने यही विद्यालय में जलपान का उत्तम प्रबंध है, ये होगा, को नहीं होगा। अगर यहाँ पे का होता तो ये सही होता, यानी कि ये बी सेक्शन आपका गलत है, जलपान को, तो ये आपका सही आंसर बी होगा। आगे हम बात करते हैं प्रश्न नंबर नौ की ओर। मुझे रेलगाड़ी में यात्रा करनी अच्छी लगती है। मुझे रेलगाड़ी में यात्रा करनी अच्छी लगती है, कोई त्रुटि नहीं है। तो यहाँ पे ए आपका मुझे हो गया, ए आपका ये हो गया, बी ये हो गया, सी ये हो गया और डी कोई त्रुटि नहीं है। इस प्रकार से आप देखें मुझे रेलगाड़ी में यात्रा करना अच्छी लगती है, यानी कि अच्छी नहीं लगता है, अच्छा लगता है। मुझे रेलगाड़ी में यात्रा करना अच्छा लगता है, अच्छा होगा, यानी कि यहाँ पे सी नंबर पे त्रुटि है तो यहाँ पे सी होगा, अच्छी लगती है, ये गलत ऑप्शन आपके सामने है। अब प्रश्न नंबर दस की ओर बढ़ते हैं तो देखते हैं दस में क्या कुछ खास है आपके लिए। तो यहाँ पे अब हम प्रश्न नंबर दस की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर दस आपकी स्क्रीन पे, ए, यहाँ पे प्रश्न नंबर दस आपकी स्क्रीन पे ये आ रहा है। प्रश्न नंबर सत्रह आ चुका है, लेकिन हम अभी दस आपको ये देखिए प्रश्न नंबर दस आपकी स्क्रीन पे ये है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है? देखिए तत्सम और तद्भव में आपको बेसिक कॉन्सेप्ट तो पता होगा। तत्सम जो वो वर्ड होते हैं जो संस्कृत के मूल रूप होते हैं, और तद्भव क्या होता है जो बदल गए हों, यानी कि जो आजकल हमारी बोलचाल भाषा में प्रयोग होने की वजह से बदल गए हैं, तो वो क्या हो जाएगा तद्भव होंगे। तो निम्नलिखित में से कौन सा तत् जो शब्द है वो तत्सम है? तो देखिए यहाँ पे आज जो है, आज कल हम इसको you, use करते हैं तो ये आज नहीं होगा। आँख जो है, आँख भी नहीं होगा क्योंकि तत्सम में ये नहीं है। आग भी नहीं है। अग्र क्या है? अग्र जो है वो तत्सम है, यानी कि इसका सही आंसर सी सही होगा। आगे हम बढ़ते हैं प्रश्न नंबर ग्यारह की ओर। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे प्रश्न नंबर ग्यारह आपके सामने ये रहा। निम्नलिखित वाक्यों के लिए एक शब्द पहचानिए, यानी कि यहाँ पे जैसे तीन शब्द हैं, अनेक शब्द या एक लंबी लाइन दी रहेगी, उसका आपको क्या करना है, एक अर्थ बताना है, एक शब्द बताना, शब्द का अर्थ बताना। तो यहाँ पे आप देख लीजिए एक शब्द पर्वत की तलहटी, पर्वत की जो ये मान लीजिए कि ये पर्वत है तो ये इसका तल होता है, इसको क्या कहेंगे? तो यहाँ पे जो होता है ये क्या होगा, उपत्यका होगा। तलहटी, पर्वत की जो तलहटी होगी, तल होगा। यहाँ पे देखिए दो चीज़ होती है, एक तो ये जो शीर्ष होगा, ये आपका शीर्ष होगा, और तलहटी ये होती है। उबड़ खाबड़ भूमि को ही उपत्यका कहते हैं। तो ये आपका सही आंसर डी होगा, यानी कि पर्वत की तलहटी को उपत्यका कहते हैं।
आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर बारह की ओर। प्रश्न नंबर बारह, कंजूसी से धन व्यय करने वाले को क्या कहते हैं? कंजूसी से जो व्यय धन करता है उसे कम व्यय करने वाले को मितव्ययी कहते हैं, और जो कंजूसी से धन व्यय करता है उसे कृपण कहते हैं। याद रखिएगा, परीक्षा में यहाँ पे प्रश्न पूछ सकता है, आपकी परीक्षा में प्रश्न आ सकता है, जो कम धन खर्चा करे उसे क्या कहते हैं? तो मितव्ययी, या बहुत ज़्यादा बचत करे उसे मितव्ययी कहते हैं, और जो कंजूसी से धन व्यय करे उसे कृपण कहते हैं। इसका सही आंसर क्या होगा? कृपण होगा। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर थर्टीन की ओर। प्रश्न नंबर तेरह आपकी स्क्रीन पे ये रहा। उसका हृदय इतना कोमल है कि वह मित्र तो क्या अपने को भी चोट नहीं पहुंचा सकता। तो इसका सिंपल सा बात है कि उसका हृदय इतना कोमल है कि मित्र क्या वो अपने शत्रु को भी नहीं चोट पहुंचा सकता। तो ये रहा हिंदी के कुछ प्रश्न थे जो सरल आए थे लेखपाल में, लेकिन मैथमेटिक्स जो कठिन थी इसी वजह से मेरिट जो है 2015 की तो डाउन गई थी। आगे भी इस बार तो अब तो जो सुनाई दे रहा है कि पेट के थ्रू ही लेखपाल की भर्ती होगी, तो यहाँ पे हो सकता है कि आपको थोड़ा सा कठिनाई अब झेलनी पड़े, मेहनत और ज़्यादा करनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे जो अवसर हैं वो सिलेक्शन के कम होंगे। अब देश रक्षा के लिए प्रत्येक नागरिक को क्या करना चाहिए? देश की रक्षा के लिए प्रदेश प्रत्येक आदमी को क्या होगा, नागरिक को उद्यत रहना चाहिए। उद्यत का मतलब तैयार रहना चाहिए हमेशा, तो इसका मतलब डी होगा, यानी कि उद्यत का मतलब हमेशा तैयार रहना चाहिए, रेडी होना चाहिए देश की रक्षा के लिए। प्रश्न नंबर चौदह का ऑप्शन ये रहा। अब प्रश्न नंबर हम आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर पंद्रह की ओर। तो प्रश्न नंबर पंद्रह आपकी स्क्रीन पे ये रहा। अरविंद शब्द का पर्यायवाची बताइए। अरविंद शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? एग्जैक्टली पर्यायवाची क्या होगा? तो अरविंद का जो पर्यायवाची है वो किसका है? कमल का है। कमल का जो पंख, जो पर्यायवाची है वो क्या है? अरविंद का है। अम, जो अरविंद है, अरविंद का आपका कमल हो जाएगा। कमल पंकज जो होता है, ये सारी जो पर्यायवाची होंगी वो होती हैं वो कमल की होती हैं। तो आगे इसका सही आंसर सी होगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने दिया भी है आपको जलज, पंकज, नीरज, सरोज, अंबुज, ये सारी कमल के पर्यायवाची हैं, यानी कि अरविंद की हैं। पंक भी इसे कहते हैं कि पंक मतलब जो कीचड़ में, पंकज मतलब क्या होता है कि पंक मतलब होता है कीचड़, और जा मतलब होता है जन्म लेने वाला। तो कीचड़ में जो जन्म लेने वाला होता है उसे कमल कहते हैं। जल में जन्म लेने वाला कमल कहते हैं। नीरज, नीर मतलब क्या होता है? जल होता है। तो जल में जन्म लेने वाला क्या होता है? क्या होता है? कमल होता है।
इसी प्रकार से जो आपकी जल की पर्यायवाची होती है उसमें सब में आप ज लगाएंगे तो आपका यानी कि जल से जन्म लेने वाला क्या हो जाएगा, वो आपका कमल की पर्यायवाची हो जाएगी। आगे प्रश्न नंबर 16 की ओर बढ़ते हैं। तो प्रश्न नंबर 16 आपकी स्क्रीन पे ये रहा, निर्धन में कौन सी संधि होगी, ये चीज़ आपको यहाँ पे देखना है। देखिए निर्धन में कौन सी संधि होगी, आपके पास चार ऑप्शन हैं, अयादि संधि है, व्यंजन संधि है, यण संधि है, विसर्ग संधि है। तो इसका देखिए आपको कैसे करना है, कौन सा इसका सही आंसर होगा, ये हम आपको बताते हैं कि निर्जन में कौन सी संधि होगी, क्योंकि ये यहाँ से प्रश्न इस, इस प्रकार के अक्सर परीक्षा में बनते हैं, तो आपको ये जानना जरूरी है कि निर्जन में कौन सी संधि होगी। देखिए इसका हमने पूरा एक्सप्लेनेशन आपके सामने रखा है। देखिए यहाँ पे आंसर डी होगा, निर्जन, निर्धन में जो होगी आपकी विसर्ग संधि होगी, क्योंकि विसर्ग संधि में क्या होगा, नी क्या हो जाएगा, नी धन धन, यानी कि निर्धन हो जाएगा। ये जब आपका ये हटेगा जो, तो ये आपका रा, आधा रा में बदल जाएगा। जब आप विसर्ग संधि डिटेल्स में हमारे चैनल पे आप देख सकते हैं, भीम सर द्वारा विसर्ग संधि पढ़ाई जा रही तो वहाँ पे आप देख सकते हैं, संधियाँ पढ़ हिंदी पढ़ाई जा रही तो वहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्या है पूरा। आगे हम बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 17 की ओर। तो देशांतर में कौन सा समास होगा? देशांतर की बात करते हैं तो कर्मधारय समास होगा, क्योंकि देश और अंतर यहाँ पे इस प्रकार से क्या हो जाएगा, देशांतर होगा। कर्मधारय के उदाहरण क्या है, परमेश्वर है, नीलकमल है आदि जो है, तो ये देशांतर में आपका कर्मधारय समास हो जाएगा। प्रश्न नंबर 18 आपके स्क्रीन पे ये रहा, अंबर पनघट में डुबो रही तारा घट नागरी में कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पे देखिए कौन सा अलंकार होगा, अंबर पनघट में डुबो रही तारा घट ऊषा नागरी। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे रूपक अलंकार है, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो रूपक अलंकार क्यों होगा, क्योंकि अंबर तारा और ऊषा का क्रमशः पनघट घट और नागरी का आरोप हुआ है, यानी कि जिसमें आरोप किया जाए, उपमेय में उपमान का जो भेद रहित आरोप किया जाए वो आपका रूपक अलंकार होता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा, यहाँ पे एक्सप्लेनेशन आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पे सामने है। आगे हम बात करते हैं प्रश्न नंबर 18 हो गया हमारा, प्रश्न नंबर 19 की ओर बढ़ते हैं। तो प्रश्न नंबर 19 आप यहाँ पे देख सकते हैं। प्रश्न नंबर 19 जो है आपकी स्क्रीन पे है, निम्नलिखित में से कौन सा तद्भव शब्द है? इसका जो सही आंसर होगा अमी होगा। तद्भव तत्सम हमने आपको पहले ही बता चुका है, तद्भव जो है वर्तमान में प्रयुक्त हो रहा है, तो अमी जो है ये अमी पियावत मान बिन जो विष दे पिलाए, तो ये आपका अमी इसका सही आंसर होगा। अमी जो है तत्सम, अमृत का जो है, अमृत क्या होता है वो तत्सम है, और जो आपका अमृत जो है वो तत्सम है और अमी क्या है तद्भव है, इसलिए आपका सही आंसर क्या होगा। प्रश्न नंबर ट्वेंटी आपकी स्क्रीन पे ये रहा है। ट्वेंटी बीस इक्कीस में क्या करना है कि आपको लिखित वाक्य में सही वाक्य क्या करना है, चयन करना है। यानी कि आपके सामने चार ऑप्शन दिए जाएंगे, चार में से एक सही है तो उसको आपको चूज करना है। तुलसी अवधि के श्रेष्ठ कवि और ब्रजभाषा के सूर हैं। तुलसी अवधि के श्रेष्ठ कवि और ब्रजभाषा के सूर हैं, ये आपका गलत होगा क्योंकि तुलसी जो है, अगर आप यहाँ पे तुलसी अवधि के श्रेष्ठ कवि और ब्रजभाषा के सूर हैं, यहाँ पे देखिए दूसरा देखिए, तुलसी अवधि के श्रेष्ठ कवि और सूर ब्रजभाषी हैं, तुलसी और सूर अवधि और ब्रजभाषी के श्रेष्ठ कवि हैं, और तुलसी और सूर क्रमशः अवधि और जो ब्रजभाषा के श्रेष्ठ कवि हैं। तो यहाँ पे देखिए एक जो वर्ड का जो सेंटेंस होता है, सेंटेंस फॉर्मेशन आप पढ़ेंगे वो एग्जैक्टली यहाँ पे हुआ है, यानी कि डी में। तो तुलसी और सूर क्रमशः अवधि और ब्रजभाषा के श्रेष्ठ कवि हैं। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर इक्कीस की ओर। तो प्रश्न नंबर इक्कीस आप अपने आपकी स्क्रीन पे ये है। जीवन और साहित्य का निकट संबंध है, जीवन और साहित्य का घोर संबंध है, घोर शब्द नहीं यूज होगा, निकट भी नहीं यूज होगा। जीवन और साहित्य का अगाध संबंध है, ये भी वर्ड यहाँ पे गलत। जीवन और साहित्य का घनिष्ठ संबंध होता है, तो ये क्या होगा, सही आंसर होगा। तो प्रश्न नंबर इक्कीस आपके सामने ये रहा। प्रश्न नंबर बाईस की ओर अब हम बढ़ते हैं। तो देखिए करुण रस का स्थायी भाव क्या है। करुण रस का स्थायी भाव आप सभी को पता है कि करुण रस का जो स्थायी भाव है वो क्या होगा, शोक होगा। सही आंसर क्या होगा, बी होगा। आपके स्क्रीन पे ये रहा। अब हम बढ़ते हैं प्रश्न नंबर आगे, आगे हम बढ़ेंगे तो यहाँ पे प्रश्न नंबर अगर तेईस की ओर हम बढ़ते हैं तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि प्रश्न नंबर तेईस आपके स्क्रीन पे ये रहा। मैं खाना खा चुका था, इस वाक्य में कौन सा भूतकालिक भेद है? तो इसका सही आंसर होगा पूर्ण भूत है, क्योंकि खा चुका था, खा चुका है यानी कि पूरा पूरा उसने खाना क्या किया था, फिनिश कर लिया था। खाने में काम अभी खा रहा था नहीं, खा चुका था, यानी कि उसने काम पूरा कर लिया था। आगे हम बात करेंगे प्रश्न नंबर ट्वेंटी फोर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। राजा सेवक को कंबल देता है, वाक्य में रेखांकित पद में कौन सा कारक है? तो राजा सेवक को कंबल देता है, इसमें देखिए कंबल देना, कंबल देना क्या होगा कि जो राजा से कंबल होगा वो क्या होगा, यहाँ पे देखिए यहाँ पे अलग होना, तो संप्रदाय में क्या हो जाएगा, यहाँ पे राजा जो सेवक को कंबल देगा तो यानी कि राजा से जो कंबल है वो क्या होगा, अलग हो रहा है, तो यहाँ पे संप्रदाय कारक हो जाएगा। प्रश्न नंबर 25, ठठेरा शब्द का लिंग परिवर्तन कीजिए। तो ठठेरा जो शब्द का लिंग परिवर्तन है वो ठठेरिन सही होगा, क्योंकि स्त्री लिंग में जो है इन लग जाता है, ठठेरिन हो जाता है, ये सही आंसर होगा। अब आगे हम बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 26 की ओर। प्रश्न नंबर 26, अब देखिए यहाँ पे 25 25 प्रश्न रहते हैं, तो अब प्रश्न नंबर 26 आपका कि यहाँ से है, गणित से है, मैथमेटिक्स से है। तो यहाँ पे अब हम देख लेते हैं, गणित भाग दो आपका शुरू हो रहा है। गणित आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि गणित आप जब तक पढ़ेंगे नहीं तो आपको गणित से प्रश्न नहीं करेंगे। और पिछली बार जो मेरिट कम हुई थी वो एग्जैक्टली हम कहें तो गणित की ही वजह से कम हुई थी, मेरिट कम गई थी। तो इसलिए आपको इस पर विशेष ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ से जब है प्रश्न बनने की संभावना बहुत ज़्यादा रहती है और कठिन प्रश्न बने थे, ऐसा नहीं कि बहुत इजी बने थे। तो यहाँ पे देख लीजिए क्या है, यदि एक वृत्त की परिधि उसके व्यास से 18.6 सेंटीमीटर अधिक है तो वृत्त का व्यास क्या होगा। अब यहाँ पे देखिए आपका वृत्त की जो परिधि के जो फार्मूला है वो आर डी है, और जो वृत्त का व्यास होता है वो डी होता है। तो यहाँ पे पाई डी, वृत्त की परिधि पाई डी होगी। तो प्रश्न अनुसार क्या है, पाई डी, जो पाई डी की वैल्यू यहाँ पे क्या दी है, पाई डी माइनस डी, यानी कि इसमें क्या है कि एक वृत्त की परिधि उसके व्यास से इतना अधिक है, तो इसका जो व्यास आप निकालेंगे तो उसमें 18.6 क्या कर देंगे आप, इसको जोड़ देंगे। तो यहाँ पे जैसे किया देख देखिए किया गया पाई, पाई डी माइनस डी बराबर अट्ठारह दशमलव छः, तो यहाँ पे आप इसको आप देख सकते हैं। अब डी को आपने देखिए यहाँ पे डी दोनों में कॉमन है, तो आपने क्या कर लिया, डी आपने कॉमन ले लिया और आर माइनस वन यानी डी की वैल्यू यहाँ पे कुछ नहीं बचा तो एक आप रख देते हैं, अठारह पॉइंट सिक्स हो गया। डी पाई की वैल्यू आपको बाईस बटे सात माइनस वन है ये, तो आप यहाँ पे दोनों एक वो ले लेंगे तो यहाँ पे सात हो जाएगा, बाईस माइनस सात बराबर अठारह दशमलव छः। तो जब आप इसको नीचे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे कैसे हो जाएगा, देखिए D into fifteen by seven ही बचेगा बराबर अठारह दशमलव सात। अब ये जो इधर आएगा तो इधर चीज़ें क्या हो जाएंगी, पलट जाएंगी, अपोजिट हो जाएंगी, राइट हैंड साइड में अपोजिट हो जाएंगी। तो जब अब इसको काटेंगे यहाँ पे, इससे इसको काट देंगे और इसमें गुणा कर देंगे तो आपका 8.68 सेंटीमीटर जो वृत्त का व्यास क्या आएगा, 8.68 सेंटीमीटर्स आएगा, सही आंसर होगा। दो संख्याओं का महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम एलसीएम यहाँ पे आप देख सकते हैं दो जो संख्याओं का जो है महत्तम और समापवर्तन यानी कि एलसीएम तथा एलसीएम क्रमशः बारह, एचसीएफ बारह और एलसीएम कितना है चौबीस सौ अड़तालीस है। दोनों संख्याओं का अंतर साठ है तो संख्याओं का योगफल कितना होगा, ये आपके सामने स्क्रीन पर प्रश्न रहा। प्रश्न आप देख लीजिए। अब इसका सॉल्यूशन हम यहाँ पे आपको दिखाते हैं क्या होगा इसका सही सॉल्यूशन। परीक्षा के लिए आप यहाँ पे ज़रूर देख के जाइएगा, यहाँ से प्रश्न काफ़ी ज़्यादा बनते हैं एलसीएम एचसीएफ से। तो यहाँ पे देखिए इसने कहा कि एचसीएफ जो है बारह है और एलसीएम चौबीस अड़तालीस है। अब आपको लासा इंटू मासा निकालने के लिए क्या करना होगा, बारह into two four four eight करना है। तो अब ए माइनस बी करने के लिए आपको क्या हो जाएगा, सिक्सटी हो जाएगा। अब ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा समीकरण एक हो गया, ये दो हो गया। अब फार्मूला यहाँ पे रख दिया गया A minus B, A minus B हो गया, होल स्क्वायर कर दिया, तो ए माइनस बी का whole square plus four A B, यह फार्मूला होगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर। अब यहाँ पे देखिए A plus B, A minus B plus four A B, ये हो गया आपका। अब यहाँ पे वैल्यू रख दीजिए, ए माइनस बी बराबर साठ स्क्वायर हो जाएगा, फोर इंटू ट्वेल्व, यानी कि यहाँ पे देखिए फोर, यहाँ पे फोर इंटू ट्वेल्व, ए की वैल्यू कितनी है फोर ट्वेल्व है, और यहाँ पे बी की वैल्यू कितना है टू फोर फोर एट है। जब आप इसको क्या करेंगे, साठ का स्क्वायर करेंगे तो छत्तीस सौ हो जाएगा, और इस इन तीनों का जब मल्टीप्लिकेशन करेंगे आप तो ये ग्यारह आपका हो जाएगा एक लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ चार। अब ये आपका टोटल बनेगा बारह एक लाख इक्कीस हज़ार एक सौ चार, ये टोटल जो है थ्री फोर एट का स्क्वायर है, यानी कि ए प्लस बी की जो वैल्यू है वो क्या होगी, थ्री फोर एट होगी। आगे हम बढ़ते हैं प्रश्न नंबर नेक्स्ट, प्रश्न नंबर ट्वेंटी एट आपकी स्क्रीन पे ये रहा। एक स्कूटर और मोपेड के मूल्यों का अनुपात नाइन इस टू फाइव है। यहाँ पे क्या कह रहा है, नाइन इस टू फाइव है। यदि स्कूटर का मूल्य एक मोपेड के मूल्य से बयालीस सौ अधिक है, यानी कि स्कूटर जो है यहाँ पे देखिए सिंपल सा कहा गया है कि नाइन इंटू फोर है और ये फोर अधिक है, इससे क्या है फोर अधिक है, तो फोर एक्स बराबर कितना है बयालीस सौ इसने दिया है, कितना है बयालीस सौ दिया है। अब फोर एक्स बराबर क्या हो जाएगा आपका बयालीस सौ है, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा, यानी कि जब इसको चार से आप भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, चार एक कम चार हो जाएगा, चार पंचे बीस हो जाएगा, यानी कि एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, यहाँ पे आप देखेंगे तो x की वैल्यू आपकी एक हज़ार पचास हो जाएगा, एक हज़ार पचास हो जाएगा, यानी कि इसको जब भाग देंगे तो चार एक कप चार हो जाएगा, यहाँ पे दो नहीं कटेगा तो यहाँ पे जीरो ले लेंगे तो बीस हो जाएगा, चार पंचे बीस, जीरो ये हो जाएगा। अब ये x बराबर कितना हो गया है, एक हज़ार पचास हो जाएगा। तो इसने मोपेड का मोल पूछा है और मोपेड का रेशियो कितना है आपका, मोपेड के अगर रेशियो की बात करेंगे तो ये आपका फाइव है, फाइव है। तो वन थाउजेंड फिफ्टी इंटू आप फाइव कर देंगे तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, यानी कि पाँच हज़ार दो सौ पचास जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। बहुत सिंपल सा सवाल था इसमें, हालांकि अब इस लेवल के प्रश्न तो अब नहीं बनेंगे, लेकिन हालांकि पहले पूछा था, यानी कि अरिथमेटिक के जो प्रश्न थे वो थोड़ा इजी थे, लेकिन एडवांस के जो मैथ थे वो थोड़ा सा कठिन थे। तो अब हम आगे ये आपका सॉल्यूशन भी हमने दिया है। तीन संख्याओं का योगफल 392 है। यदि पहली संख्या दूसरी संख्या के अनुपात दो अनुपात तीन है तथा दूसरी संख्या तीसरी संख्या के अनुपात में फाइव इस टू एट है, तो तीसरी संख्या, तो आपको रेशियो निकालने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे तीन रेशियो निकालना है। तो टू थ्री ए बी मान लीजिए और यहाँ पे सी डी मान लीजिए या बी सी मान लीजिए, फाइव एट है। तो आपको रेशियो निकालने के लिए आपको ऐसे ऐसे और ऐसे गुणा कर दीजिए, आपको रेशियो निकल जाए। तो पाँच दूना दस हो जाएगा, पाँच तिया पंद्रह हो जाएगा और आठ त्रिक चौबीस, ये आपका रेशियो बन जाएगा ए बी सी, यानी कि तीन जो रेशियो हैं, तीन संख्या पूछा गया है, तो ये आपका तीनों का ratio ten is to fifteen is to twenty four यहाँ पे सामने आपके दिया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब माना पहली और दूसरी संख्या टेन एक्स, फिफ्टीन एक्स और ट्वेंटी फोर एक्स है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टेन तीनों को आप जब जोड़ लेंगे तो ये क्या हो जाएगा कि थ्री इसको इसने वैल्यू दी है, यानी कि तीनों को जोड़ने पे आपके थ्री नाइन्टी टू है, तो ये आपका टोटल ये फोर्टी नाइन एक्स हो जाएगा, थ्री नाइन्टी टू और एक्स बराबर आप एक्स की वैल्यू निकालेंगे three ninety two divided by forty nine is equal eight. अब एट को आप किसी से भी गुणा करके उसकी वैल्यू आप ला सकते हैं, यानी कि तीसरी संख्या पूछा तो ये ट्वेंटी फोर एक्स था, तो ये आपका आंसर होगा। यहाँ पे अब एक और आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, एक त्रिभुजाकार खेत का परिमाप 540 मीटर है, इसकी भुजाओं का अनुपात पाँच बारह तेरह है, तो इसका जो क्षेत्रफल होगा वो क्या होगा। देखिए ये क्या कह रहा है, ये त्रिभुजाकार क्षेत्र है, खेत है, इसकी जो भुजा है तेरह है, ये पाँच है और ये बारह है। अब ये कह रहा है कि जो पेरीमीटर है वो क्या हो जाएगा, 540 मीटर है, तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा। तो क्षेत्रफल का जो त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होगा आप सभी को पता है कि इसकी वैल्यू निकालने के लिए क्या होता है। तो सवाल आपका क्या था, पेरीमीटर जो है वो 540 दिया था, यहाँ पे आपकी जो तीनों वैल्यू है त्रिभुज की वो दी हुई थी। अब यहाँ पे आपसे क्या पूछा था, एरिया पूछा था, एरिया यानी कि क्षेत्रफल पूछा था। तो देखिए अब यहाँ पे आप 540 है तो इसने क्या कर दिया कि आपकी वैल्यू दे दी यहाँ पे five x, five x, twelve x and thirty x जो है त्रिभुज के तीनों क्षेत्रफल हो गए, तीनों कोणों का मान दे दिया। तो ये अब इसको इसकी वैल्यू कितनी हो गई, इन तीनों की वैल्यू मिला के इसका कितना हो गया, पेरीमीटर जो है ये 540 हो गया। अब इन तीनों को अगर आप जोड़ लेंगे तीनों क्षेत्र को तो ये थर्टी एक्स हो जाएगा और थर्टी एक्स जो है आपका पाँच चालीस पेरीमीटर के बराबर होगा। तो एक्स की वैल्यू आपकी कितनी आ गई, एटीन आ गई। अब यहाँ पे किसी भी जो क्षेत्रफल होगा, त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने का जो फार्मूला है वो क्या होगा, वो आपका S S minus A, S minus B, S minus C होता है अंडर रूट में। तो यहाँ पे आपको देखिए निकालने के लिए एक सिंपल सा क्या लॉजिक है। अब आपको एस निकालने के लिए क्या होगा, एस निकालने के लिए आपको ये फॉर्मूला होगा A plus B plus C by two. तो यहाँ पे अब आप यहाँ पे अठारह है तो अठारह की वैल्यू आप सभी में रख देंगे, फाइव एक्स कर देंगे तो अठारह पंचे ये क्या हो जाएगा आपका नब्बे हो जाएगा। देखिए यहाँ पे रखी गई है अठारह पंचे नब्बे हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा आपका बी आपका बारह एक्स है तो अठारह में बारह गुणा करेंगे तो ये दो सौ सोलह हो जाएगा और अठारह की वैल्यू जो है, है तेरह एक्स में रखेंगे तो ये आपको हो जाएगा दो सौ चौंतीस। तो इन तीनों का जो, इन तीनों को जोड़ के आप दो से जब डिवाइड करेंगे तो ये आपका क्या हो जाएगा कि दो सत्तर हो जाएगा। यानी कि यहाँ पे नब्बे प्लस आपका दो सौ सोलह प्लस आपका दो सौ चौंतीस, इनको दो से डिवाइड करेंगे दो सत्तर, यानी कि जो आपके एस हो जाएगा वो दो सौ सत्तर हो जाएगा त्रिभुज की भुजा। अब यहाँ पे एस में क्या करना है, एस में आपको ए की वैल्यू, ये ए की वैल्यू है, ये बी की वैल्यू है और ये सी की वैल्यू है। एस माइनस यहाँ पे आपको पूरी वैल्यू पुट कर देनी है, ए की वैल्यू आपको यहाँ पे से रख देनी है, एस, एस की वैल्यू 270 है तो 270 गुणे एस यानी कि इस 270 में से जब आप 90 घटाएंगे तो आपका कितना बचेगा, 180 बचेगा। इसी प्रकार से इस एस 270 में से आप जब 216 घटाएंगे तो कितना बचेगा, 54 बचेगा। इसी प्रकार से अब जब 270 में से आप 234 घटाएंगे तो 36 बचेगा। अब ये 270 एस की वैल्यू आपने रख दिया, इन तीनों का जब मल्टीप्लिकेशन कर लेंगे तो आपका जो हो जाएगा कितना हो जाएगा, 9720 हो जाएगा। तो ये आपका जो आंसर होगा ये निकल के आएगा। ये अंडर रूट में है तो अंडर रूट से आपको इसको बाहर रखना होगा। आगे प्रश्न नंबर थर्टी वन की ओर बढ़ते हैं। थर्टी वन में जब आप देखेंगे तो यहाँ पे देखेंगे कि एक आयताकार मेज की ऊपरी सतह का परिमाप, यानी कि ये मेज आपको नीचे यहाँ पे हमने बनाया है तो आप देख लीजिए एक आयताकार मेज का जो ऊपरी सतह का परिमाप है वो ट्वेंटी एट मीटर है। यानी कि यहाँ पे आप मेज है, इसका जो पेरीमीटर होता है ये मान लीजिए कि मेज है, इन तीनों का ये मेज है तो इन तीनों का पेरीमीटर क्या होगा, ये ऊपरी सतह है तो इन तीनों का पेरीमीटर 28 मीटर दिया हुआ है। इसका क्षेत्रफल एरिया कितना दिया है, एरिया 48 मीटर से दिया है। तो मेज के कर्ण की लंबाई, कर्ण की लंबाई का मतलब ये जो भुजा दी हुई है इसकी जो ये मैक्सिमम डिस्टेंस पूछ रहा है कितनी होगी, तो ये वैल्यू आपके पूछ रहा है। तो इसके जवाब के लिए आपको पास क्या होना चाहिए कि पेरीमीटर निकालने के लिए आपको यहाँ पे देखिए, यहाँ पे टू ए प्लस बी बराबर दिया है, यानी कि जो आयत, आयत की जो पेरीमीटर होगा वो क्या होता है, टू ए प्लस बी होता है। आयत का जो पेरीमीटर होता है वो टू ए प्लस बी, यानी कि ये ट्वेंटी एट दिया है आपके सामने। जब आप ए प्लस बी की वैल्यू यहाँ से टू से आप डिवाइड कर देंगे इसको, जब ऐसे होगा तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, ए प्लस बी आपका बचेगा बराबर ट्वेंटी एट बाई टू हो जाएगा। ये ए प्लस बी बराबर फोर्टीन आपका आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे दिया है, देखिए अब यहाँ पे आपका जो क्षेत्रफल होगा, पेरीमी आयत का जो क्षेत्रफल ए इंटू बी होगा, ए इंटू बी क्या दिया, फोर्टी एट दिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक आपको ए प्लस बी की वैल्यू प्राप्त हो गई और ए इंटू बी की वैल्यू फोर्टी एट आपको मिल गई, दो वैल्यू आपको मिल गई। अब ए माइनस बी का अगर आप होल स्क्वायर करते हैं तो यहाँ पे ए प्लस बी का whole square minus four A B, यानी कि ए प्लस बी आपको पता है, A plus B A minus B whole square रखेंगे तो आपको ए प्लस बी पता है तो ये चौदह आपने रख दिए, चौदह को whole square minus four A into B पता है तो ये फोर्टी एट हो गया, यानी कि मल्टीप्लिकेशन के बाद अगर आप माइनस करेंगे तो फोर, यानी कि आपको यहाँ पे जो ए माइनस बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, रूट फोर हो जाएगी। तो ए माइनस बी की वैल्यू कितना हो जाएगी, टू हो जाएगी यहाँ पे रूट से जब आप निकालेंगे। आप इसको किसी भी समीकरण के समीकरण एक और दो को जोड़ने के बाद आपको सिंपल सी बात है कि यहाँ पे क्या हो जाएगा कि यहाँ पे ए की वैल्यू टू ए हो गई और ए बराबर यहाँ पे देखिए यहाँ पे सोलह जो वैल्यू है वो सोलह थी, तो टू ए को आप यहाँ पे डिवाइड करेंगे, टू ए यहाँ आ जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, ए बराबर आठ, ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आठ हो जाएगी। तो ए रेखा जो हमारी टेबल की थी वो ए आठ प्राप्त हो गई है। इसी प्रकार से जब ए की वैल्यू आप दूसरे किसी समीकरण में रख देंगे तो ये यहाँ पे सिंपल से बात है, ए की वैल्यू आपने आठ रख दी है, बी आपको अब ऑटोमेटिक बराबर चौदह है तो आपको ज्ञात हो जाएगा, तो चौदह माइनस आठ बराबर छः मीटर आपकी बी की वैल्यू हो गई। अब ए माइनस बी की ए, ए और बी की वैल्यू प्राप्त हो गई है, यानी कि ये आपका जो मेज था इसकी वैल्यू प्राप्त हो गई है, ए, ए की आठ हो गई है और इसकी कितनी हो गई, छः हो गई। तो अब आपको इसको निकालने के लिए क्या हो जाएगा, मेज का कर्ण निकालने के लिए यहाँ पे ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर, तो यहाँ पे आठ का स्क्वायर देखिए, आठ का स्क्वायर प्लस सिक्स का स्क्वायर चौंसठ प्लस छत्तीस बराबर सौ under root under root hundred. तो इसको जब अंडर रूट से बाहर निकालेंगे तो ये टेन मीटर्स हो जाएगा, तो ये इसका आंसर होगा। थर्टी टू का होगा, एक त्रिभुज का पेरीमीटर जो है तीस सेंटीमीटर है, एक त्रिभुज का जो पेरीमीटर है वो तीस सेंटीमीटर है और इसका क्षेत्रफल भी तीस सेंटीमीटर है। यदि त्रिभुज के सबसे बड़ी भुजा तेरह सेंटीमीटर है, यहाँ पे देखिए एक त्रिभुज दे दिया है, ये त्रिभुज कैसा भी हो सकता है। सबसे लंबी भुजा ये जो है ये तेरह मीटर कह रहा है और यहाँ पे जो पेरीमीटर है वो पेरीमीटर की बात कर रहा है तो ये थर्टी कह रहा है। और जो सबसे बड़ी भुजा है और इसका जो एरिया है वो एरिया कितना कह रहा है, थर्टी सेंटीमीटर कह रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एरिया और पेरीमीटर दोनों थर्टी है और सबसे लंबी भुजा को यहाँ पे दे दिया है। तो यहाँ पे क्या इसका आंसर होगा, कैसे सॉल्यूशन आप इसका निकालेंगे परीक्षा में, ये आपके लिए जानना ज़रूरी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे प्रश्न आपके सामने ये है। ये देखिए यहाँ पे आपका सॉल्यूशन है। तीनों भुजाओं के क्रमशः ए और बी हैं, आपको पता है ए बी सी हैं और यहाँ पे ए बी सी का मान थर्टी दिया है, यानी कि जो पेरीमीटर होता है वो क्या होता है, तीनों भुजाओं का योग होता है, तो थर्टी हो गया। अब त्रिभुज की सबसे बड़ी भुजा तेरह दी है, तो आपको जो छोटी भुजाएँ होंगी दोनों उनको निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पे तेरह माइनस तेरह, तीस माइनस तेरह, तो यहाँ पे कितना हो गया आपका सेवनटीन हो जाएगा। यानी कि सबसे पेरीमीटर में से आप जो है सबसे बड़ी भुजा घटा देंगे तो आपको दो, एक भुजा, दो भुजाएँ अब बचेंगी यहाँ पे। तो यहाँ पे एस ज्ञात करने के लिए क्या करना पड़ेगा, तेरह प्लस सत्रह, यानी कि दो भुजाएँ यहाँ पे ज्ञात हो गई, एक भुजा अभी आपकी बाकी है दो, तो यानी कि जो एस की वैल्यू है वो आपके सामने पंद्रह आ गई है। अब ये पंद्रह आ गई है एस की वैल्यू, तो दूसरी भुजा क्या हो जाएगी, सेवनटीन माइनस एक्स हो जाएगी। एक भुजा सेवनटीन हो गई है, एक हो जाएगी फिफ्टीन हो जाएगी और एक आपकी क्या हो जाएगी सेवनटीन माइनस एक्स। तो यहाँ पे आप वैल्यू पुट करेंगे, वैल्यू जैसे ही अभी हमने पिछले सवाल में किया था एस एस माइनस ए, आप वैल्यू पुट, पुट कर लीजिए, यहाँ पे सॉल्यूशन आपको है। तो यहाँ पे जब इसको सॉल्व करेंगे वैल्यू पुट करने के बाद, तो यहाँ तक तो सारी चीज़ें नॉर्मल होंगी। यहाँ पे अब इसको तोड़ना पड़ेगा, तो एस यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर माइनस बारह x minus five x plus sixty है, तो इसको आप तोड़ेंगे तो एक्स यहाँ से कॉमन लेंगे, एक्स माइनस बारह बचेगा, यहाँ पे फाइव एक्स फाइव कॉमन ले लेंगे तो एक्स माइनस ट्वेल्व। जब इसमें एक एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, बारह आ जाएगी और पाँच आ जाएगी, तो सबसे बड़ी भुजा कितनी हो जाएगी, बारह हो, सबसे छोटी भुजा कितनी हो जाएगी, पाँच आ जाएगी। सबसे बड़ी भुजा आपने सत्रह ऊपर ही ज्ञात कर लिया था। ये हो गया सॉल्यूशन। प्रश्न नंबर थर्टी थ्री आपकी स्क्रीन पर रहा। एक पहिए समझ ले लॉन्ग है जल्दी।
ये है अगला तैंतीस नंबर प्रश्न है, एक पहिए की त्रिज्या 21 सेंटीमीटर है, सात सौ बानवे मीटर की दूरी तय करने में कितने चक्कर लगाने पड़ेंगे? तो पहिए की जो आर है वो 21 दी हुई है यहाँ पे और सात सौ बानवे मीटर है। तो सिंपल से जो परिधि ज्ञात करने के लिए आपका फॉर्मूला है टू पाई आर है। टू पाई आर में आपको टू इंटू पाई की वैल्यू बाईस बटे सात है और यहाँ पे आर की वैल्यू कितनी दी है, ट्वेंटी वन दी है। तो एक परिधि की मतलब एक चक्कर में उस वो टोटल जब पहिए एक चक्कर घूमेगी पूरा करेगी, यानी कि यहाँ से या ये राउंड पूरा करेगी तो 132 सेंटीमीटर क्या एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर उसके डिस्टेंस को कवर करेगी। तो अब चक्करों की संख्या देखिए, अब टोटल सात सौ बानवे मीटर जाने के लिए आपको 132 सेंटीमीटर एक बार में जाती है, तो इसको आपको चेंज करना पड़ेगा किसमें, सेंटीमीटर को मीटर में। तो यहाँ पे देखिए सात सौ बानवे हमको चलना है, तो सात सौ बानवे हमने कुल दूरी बटे परिधि, चक्रों की संख्या ज्ञात करने के लिए कुल दूरी बटे परिधि, तो सात सौ बानवे यहाँ पे सात सौ बानवे मीटर हमको क्या करना है, चलना है। और यहाँ पे क्या है, 132 जो है सेंटीमीटर जा रही, तो 132 सेंटीमीटर को मीटर में बदलने के लिए 100 से ऊपर गुणा कर देंगे। 100 से हमने क्या कर दिया, गुणा कर दिया। अब सात सौ बानवे में अब गुणा कर दिया है, तो अब सिंपल सी बात है, आप इसको क्या कर दीजिए, अब ये मीटर में चेंज हो गया। तो अब ये जब इसको आप टोटल काटेंगे ये तो ये आपका आ जाएगा 600 चक्कर। तो यहाँ पे टोटल आपका आंसर होगा, यानी 600 चक्कर सात सौ बानवे मीटर चलने के लिए उसे 600 चक्कर उस पहिए को घूमना पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 34 आपकी स्क्रीन पे ये रहा। किसी काम में एक पुरुष एक महिला से दुगना तेज करता है, यानी कि सिंपल सा सवाल क्या कह रहा है कि एक पुरुष यानी कि क्या होगा कि वन मैन बराबर क्या हो जाएगा, टू वुमेन हो जाएगा। जब महिला से दुगना करेगा तो ये जो महिलाएँ, दो महिलाएँ काम करेंगी उतना पुरुष अकेले काम कर लेगा। अब इसी प्रकार से कह रहा है कि एक पुरुष और जो एक महिला है वो दो लड़कों के बराबर काम करेगी, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आ वुमेन बराबर क्या हो जाएगा, टू बॉयज हो जाएगा। अब ये देखिए यहाँ पे, तो अब इसको आप कन्वर्ट कर लेंगे। यहाँ पे कह रहा है कि एक लड़का एक जो है, अर्थात सभी एक पुरुष एक महिला और एक लड़का मिलकर किसी काम को चार दिन में कर सकते हैं, तो एक लड़का अकेले कितने दिन में कर सकता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक महिला, एक पुरुष, एक महिला और एक लड़का, तो आपको यहाँ पे बॉयज़ में बदलना पड़ेगा क्योंकि लड़कों में पूछ रहा है तो कितने लड़के इस चार दिन में इस काम को करेंगे, मतलब कि ये कितने दिन में करेंगे। तो अब इसका सिंपल सा सॉल्यूशन क्या है, देखिए क्या कह रहा है कि टू बॉय बराबर वन वुमेन और टू वुमेन बराबर, तो यहाँ पे आप टू बॉय हो गया और यहाँ पे टू मैन बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ भी दो, तो यहाँ पे दो दो चार, तो क्या हो जाएगा कि एक मैन बराबर कितना हो जाएगा, चार बॉय हो जाएंगे। एक मैन बराबर कितना हो जाएगा, चार बॉय हो जाएंगे।
चार बॉय हो जाएंगे। एक मैन बराबर कितना हो जाएगा, चार बॉय हो जाएगा। तो यहाँ पे सिंपल सा अब आपको लॉजिक समझना है कि चार दिनों में एक, अब इसको क्या हो जाएगा आपका एक जो यहाँ पे एक पुरुष हो गया, एक पुरुष की संख्या कितनी हो गई, चार बच्चों के बराबर हो गई। अब यहाँ पे देखिए चार बच्चों के बराबर एक महिला, एक महिला दो बच्चों के बराबर हो गई और एक लड़का, यानी कि ये एक लड़का हो गया। तो टोटल सात बच्चे, यानी कि बच्चों में आप चेंज करेंगे तो एक मैन बराबर चार बच्चे, एक वुमेन बराबर दो बच्चे, यहाँ पे सिंपल सा दिया है, और एक बच्चा बराबर एक बच्चा। तो टोटल सात बच्चे जो है इस काम को चार दिन में करते हैं। ये कह रहा है कि सात बच्चे किसी काम को चार दिन में करते हैं, सात बॉय जो है चार दिन में करते हैं। तो अब ये कह रहा है कि एक लड़का उसी काम को कितने दिन में करेगा। तो सिंपल सी बात है कि जब सात बच्चे किसी काम को चार दिन में कर रहे हैं तो एक लड़का अकेले उस काम को कितने में करेगा। तो सिंपल सा कुछ नहीं करना, इस सात को उठा के चार से गुणा कर देना है, सात चौक अट्ठाईस, यानी कि एक लड़का उस काम को अट्ठाईस दिन में कंप्लीट करेगा। ये सही आंसर आपका अट्ठाईस दिन होगा। उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। अब आगे हम बढ़ते हैं थर्टी फाइव क्वेश्चन नंबर की ओर। थर्टी फाइव क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पे इसका सॉल्यूशन है, अगर आप देखना चाहते हैं, हमने हालांकि समझा दिया है, आप सॉल्यूशन देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। प्रश्न नंबर थर्टी फाइव, थर्टी फाइव आपकी स्क्रीन पे ये रहा। साठ लीटर मिश्रण में अम्ल और पानी का अनुपात दो अनुपात एक है, यानी कि साठ लीटर मिश्रण है तो ए बी हम अम्ल कर लेते हैं और क्या कर लेते हैं, ए से अम्ल और डब्ल्यू से वाटर कर लेते हैं। दो अनुपात एक है, यानी कि साठ में इसमें चालीस अम्ल है और बीस लीटर क्या है, बीस लीटर आपका वाटर है। ठीक है, अब मिलाया जाए कितना पानी मिलाया जाए कि अम्ल का अनुपात एक अनुपात दो है। अभी ये कितना बन रहा है, टू इस टू वन बन रहा है। अभी ये कह रहा है कि कितना मिलाया जाए कि ये पलट जाए, पलट जाए यानी कि ये एक हो जाए और ये दो हो जाए। यानी कि इसको करने के लिए आप साठ है आपके पास पहले से, तो आप इसमें देखिए अगर आप इसमें कुछ भी डालेंगे तो ये गड़बड़ाएगा। तो आपको पानी मिलाने के लिए कह रहा है कि कितना पानी मिलाया जाए, यानी कि सिर्फ आपको इसमें मिलाना है, इसमें कोई हेरफेर नहीं करना, ये आपका एग्जैक्टली वैसे ही रहे तो कि ये पलट जाए। तो आपको सिंपल से देखना है कि ये, ये, ये बीस है और ये चालीस है। इस साठ में अगर हम क्या करें, कुछ ऐसा मिला दें कि ये तो स्थिर रहे, इसमें कुछ ऐसा इतना पानी मिला दें कि इससे ज़्यादा हो जाए। अब इससे ज़्यादा करने के लिए हम मान लेते हैं कि चालीस दोनों को मिला देते हैं, चालीस लीटर मिला देते हैं, चालीस और यहाँ पे चालीस, सॉरी ये 40 मिला देते हैं तो ये कितना 40 रहेगा और ये 60 हो जाएगा, यानी कि अभी टू इस टू थ्री बन रहा है, अभी ये नहीं बन रहा है। अब यहाँ पे फिर 20 और हम बढ़ा देते हैं तो 20 कर दिए तो ये 40 ही रहा, सॉरी ये 40 रहा और इसको हम 20 बढ़ा के 60 कर देते हैं, यानी कि ये कितना हो जाएगा हमारा 60 20 80 हो जाएगा। तो ये 80 हो गया, ये 40 ही रहा, इसको काटेंगे तो आप वन इस टू टू बन जाएगा, यानी कि 60 लीटर जब वाटर आप क्या करेंगे टोटल और मिला देंगे तो आपका सॉल्यूशन निकल आएगा। यहाँ पे आपके सामने एक्सप्लेनेशन है, आप समझ सकते हैं, हम आसान भाषा में समझाने की कोशिश करते हैं, बाकी एक्सप्लेनेशन आपके सामने है। टू इस टू एन है, इसको आप सिंपल सो लॉन्ग वे में सॉल्व करिए, आपका सॉल्यूशन निकल आएगा। लेकिन जितना कोशिश करिए परीक्षा में, जितना आप कम से कम समय में कर सकें वो आपका सही ही होगा, क्योंकि अधिक टाइम आपका नुकसानदेह होगा। अब यहाँ पे देखिए त्रिभुज ए बी सी, यदि कोण ए 90 डिग्री का, ए बराबर 25, बी बराबर 7 हो तो टेन बी का मान ज्ञात करिए। सिंपल सा सवाल है, कोई इसमें माथापच्ची नहीं है। एक त्रिभुज आपके सामने यहाँ पे दिया हुआ है, इसने कहा रहा है कि ए बी सी कोण ए आपका 90 डिग्री है और इसने कहा कि सी बी की मान दे दिया, कितना दे दिया है, ए की जो वैल्यू है ए के सामने 25 दे दिया, बी के सामने कितना दे दिया, 7 दे दिया, और आपको इसका आधार की जो करना है तो यहाँ पे आप देखेंगे तो सिंपल सा एक फॉर्मूला होता है, जो वैल्यू निकालने का फॉर्मूला होता है, ट्रिपलेक्ट होता है, लेकिन ट्रिपलेक्ट अभी आप लोग को समझ में नहीं आएगा, उसके लिए अलग से क्लास लेनी पड़ेगी। एक सेकंड का सवाल है, अगर आप ट्रिपलेक्ट आपको जानते होंगे तो, ट्रिपलेक्ट नहीं जानते हैं तो थोड़ा सा आपको समय लगेगा। तो सिंपल सा बात है, यहाँ पे आपका 25 यानी कि बी सी सबसे लंबी भुजा यहाँ पे क्या हो जाएगी, बी सी हो जाएगी, 25 का स्क्वायर बराबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए सी, ए सी स्क्वायर हो जाएगा, प्लस क्या हो जाएगा, ए बी स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ पे 25 का ये हो जाएगा 625, आपको पता है। यहाँ पे ए सी का दिया है 24 का हो जाएगा 576 हो जाएगा। अब हमको सॉरी यहाँ पे ए बी ये हमें ज्ञात नहीं है अभी, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे हमें क्या ज्ञात है, 7 है, तो सात सता उनचास हो जाएगा। और यहाँ पे ए बी, ए बी अभी हमको ज्ञात नहीं, ए बी स्क्वायर, तो आप इसको क्या करेंगे, ए बी स्क्वायर इधर ला लीजिए, 625 माइनस उनचास आप कर लीजिए, तो ये हो जाएगा आपका पाँच सौ छिहत्तर। ए बी स्क्वायर बराबर पाँच सौ छिहत्तर, पाँच सौ छिहत्तर ए बी क्या हो जाएगा आपका, ए बी ट्वेंटी फोर हो जाएगा। तो अब यहाँ पे पूछ रहा है कि टेन बी का मान, तो टेन, टेन का क्या होता है, लाल बटे कक्का आपने सुना होगा, तो लंब बटे आधार, लंब बटे आधार, लंब बटे आधार, तो यहाँ पे लंब बटे आधार है तो लंब की वैल्यू यहाँ पे क्या है, सेवन है और आधार की वैल्यू ट्वेंटी फोर आ गई, हमने निकाल लिया। तो सिंपल सा आंसर है सात बटे चौबीस आपका सही आंसर होगा, यानी कि डी आपके सामने ये है। बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। हाँ ये है कि थोड़ा सा मैथ आपने नहीं पढ़ी है तो आपको थोड़ी सी मेहनत तो अभी करनी पड़ेगी। आगे हम बढ़ते हैं प्रश्न नंबर नेक्स्ट, प्रश्न नंबर जब थर्टी सेवन की ओर हम बढ़ते हैं, ये भी सिंपल सा सवाल है, आप बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना। यदि किसी धनराशि पर ब्याज एक पैसा प्रति रुपया हो, प्रति माह हो तो वार्षिक ब्याज, सिंपल सी बात है कि एक रुपए में क्या कह रहा है कि एक रुपए में एक पैसा, एक पैसा ब्याज हो और ये प्रति माह हो तो एक साल में कितने माह होते हैं, बारह माह। एक रुपए में कितने हो गया, बारह पैसा आपका एक महीने एक साल में ब्याज हो गया। अब ब्याज हम हमेशा ईयरली लगाते हैं तो क्या हो जाएगा, एक साल में कितना, एक रुपए में कितना हो जाएगा, एक साल में बारह प्रतिशत हो जाएगा। बारह पैसा मतलब बारह प्रतिशत। सिंपल सा सवाल है, कोई दिमाग नहीं लगाना है। ये फॉर्मूला आप लगा देंगे तो कम से कम आपका तीस सेकंड जाएगा। इसमें आपको सिंपल सा दिमाग ही करना है। एक पैसा जब एक माह का है तो बारह माह का बारह पैसा हो जाएगा एक रुपए में। तो सौ यानी कि मान लीजिए कि इसको आप सौ रुपये मान लीजिए, इसको बारह रुपये मान लीजिए, तो एक साल का आपको बारह रुपये देना पड़ रहा है, तो यानी कि बारह प्रतिशत इंटरेस्ट, रेट ऑफ इंटरेस्ट, तो बी सही आंसर होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर थर्टी एट की ओर बढ़ रहे हैं। पचास प्रेक्षकों का एक समूह का मानक विचलन एट है, यानी कि डेविएशन जो है एट है। यदि प्रत्येक प्रेक्षण को दो से गुणा किया जाए, यहाँ पे देखिए पचास प्रेक्षण है और कह रहा है कि दो से गुणा किया जाए, तो सिंपल सी बात है पचास को जब अगर आप सौ कर देंगे तो जो मानक विचलन आठ है ये भी तो दो से गुणा हो जाएगा, आठ गुणे दो हो जाएगा। इसको जब आप दुगना करेंगे तो इसको भी तो करेंगे, तभी तो प्रेक्षण सही आएगा। तो सिंपल सी बात है ये सोलह हो जाएगा। कितना सरल सवाल है, कोई माथा पच्ची नहीं, बस दिमाग का खेल है आपके। अगर आप इसको सॉल्व करने में आप इसको देखेंगे तो लगेगा कि यार बहुत कठिन सवाल है, जबकि दिमाग से आपके एग्जामिनर दिमाग से खेल रहा है और कुछ नहीं कर रहा। बहुत सरल सवाल है। जब ये दुगना होगा तो ये भी दुगना होगा, क्योंकि डेविएशन तो बदल नहीं जाएगा किसी चीज़ का। अब इसमें डेविएशन बदलने की कोई कंडीशन भी नहीं दी है, तो सिंपल सा दो से गुणा हो जाएगा, आपका आंसर आ जाएगा। बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। X के किस मान के लिए निम्नलिखित आंकड़ों का बहुलक 27 होगा? बिल्कुल सिंपल सा ये भी सत्ताईस सवाल है। यहाँ पे x का बहुलक क्या होता है, जिसकी संख्या सर्वाधिक बार होती है। इसने x दिया है, इसका ये कह रहा है कि x की जगह आप 27 रख दीजिए तो बहुलक क्या होगा। मतलब x की जगह अगर हम क्या रहे कि x में किस मान को रख दें कि क्या हो, बहुलक 27 होगा। ठीक है, 27 यानी कि ये कहें 27 आपको सबसे अधिक बार रखना है। 25 की बात करें तो 25 आपका कितने एक बार हो गया है, दो तीन बार 25 है। 26 आपका 26 की बात करते हैं तो 26 दो तीन बार 26 है। 27 27 की बात करते हैं तो वन टू One two three, one two three, सत्ताईस थ्री बार है और सत्ताईस को हमको बहुलक करना है, यानी कि पच्चीस भी तीन बार है, छब्बीस भी तीन बार है और सत्ताईस भी तीन बार है। सत्ताईस अगर x की जगह आप सत्ताईस रख देंगे तो आपका बहुलक सत्ताईस हो जाएगा, क्योंकि चार बार होगा जाएगा सर्वाधिक बार। सिंपल सा क्वेश्चन है, आंसर खत्म हो जाएगा, खत्म हो गया आपका आंसर, यानी कि x की वैल्यू आप सत्ताईस रख देंगे तो आपका बहुलक सत्ताईस हो जाएगा। प्रश्न नंबर नेक्स्ट है, यहाँ पे आप देख सकते हैं दिए गए आंकड़ों में बहुलक 27 प्राप्त करने के लिए यहाँ पे तो ये सॉल्यूशन, प्रश्न नंबर 40 आपके स्क्रीन पे ये रहा। प्रश्न नंबर 14 क्या करें, एक छः आठ तीन दो के माध्य और मध्यिका का योगदान क्या होगा। तो माध्य निकालने के लिए आपको क्या करना है, जितनी भी संख्याएँ हैं उनको आप क्या कर लीजिए, जोड़ लीजिए, और जितनी संख्याएँ हैं टोटल एक दो तीन चार पाँच, ये संख्याओं को आप पाँच से भाग दे दीजिए, आपका माध्य आ गया। माध्यिका के लिए आपको थोड़ा सा एक स्टेप आगे बढ़ना पड़ता है, यानी कि जितनी संख्याएँ कितनी हैं, एक दो तीन चार पाँच है, तो एन ये संख्या हमारी पद कितने हो गए, पाँच हो, एन बराबर फाइव हो गया। और फार्मूला क्या है माध्यिका का, N plus one by two. तो यहाँ पे देखिए N plus five plus one by two यानी कि ये सिक्स, यानी कि यहाँ पे सिक्स बाई टू यानी कि तीनवां पद। अब तीनवां पद इसको आप जब सीरियल से रखेंगे यहाँ पे, तो सीरियल से रखने के लिए एक दो तीन यानी कि तीनवां पद तीन हो जाएगा। तो यहाँ पे दोनों का जो योग पूछा है योगफल, तो आपका ये चार हो गया, ये तीन हो गया, सात योगफल होगा। सिंपल सा सवाल है, बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं है, माथा पच्ची वाला, लेकिन अगर आप इसको देखेंगे नहीं, आप अगर मैथ ने नहीं पढ़ी तो आप इसको इन सारे सवालों को आप देखते ही छोड़ के आगे बढ़ जाएंगे, जो कि आपके लिए स्वास्थ्य के लिए नहीं, जीवन के लिए नुकसानदेह होगा। एक व्यक्ति अपनी यात्रा का दो बटे ग्यारह भाग ट्रेन से, सत्रह बटे बाईस भाग कार से करता है तथा एक किलोमीटर पैदल चलता है। अब देखिए फिर से एग्जामिनर आपके दिमाग के साथ खेल रहा है और कुछ नहीं कर रहा है। ये कह रहा है कि दो बटे ग्यारह क्या करता है, कहाँ से जाता है, ट्रेन से जाता है, सत्रह बटे बाईस क्या करता है। तो आपको कुछ नहीं करना है, ये दोनों डिस्टेंस आपको क्या करनी है, ऐड करनी है और एक से घटा देना है, आपका आंसर आ जाएगा। जैसे यहाँ पे क्या किया गया है, देखिए यहाँ पे टू बाई इलेवन एक्स आप रख दीजिए प्लस सत्रह बाई क्या कर दीजिए, सत्रह बाई बाईस कर दीजिए। दोनों का आप अगर निकाल लेंगे तो ये हो जाएगा इक्कीस बटे बाईस हो जाएगा। अब देखिए इक्कीस बटे बाईस ये आपकी वैल्यू होगी। आपको क्या करना है कि माइनस यहाँ से क्या करना है कि एक, एक यहाँ पे घटाना है। यहाँ पे अब बाईस एल क्या हो जाएगा, बाईस हो जाएगा। यहाँ पे क्या अभी एक स्टेप और देख लीजिए, तब यहाँ पे जैसे यहाँ पे है देखिए बाईस, ठीक इसी प्रकार से किया गया है। तो x की वैल्यू यहाँ पे क्या रखी गई, x एक्स अभी हमें दूरी नहीं प्राप्त है, पता है, इसलिए हमने एक्स रख दिया। एक्स माइनस इक्कीस बटे बाईस दिया है, इसको आप जोड़ेंगे तो अब बराबर एक, मतलब टोटल डिस्टेंस आपकी एक, एक किलोमीटर शेष है, तो यहाँ पे बाईस आपका होगा, तो ये तो ये आप जब टोटल करेंगे तो एक्स की वैल्यू जो हो जाएगी ट्वेंटी टू आ जाएगी। अब x की वैल्यू 22 किस प्रकार से आई आप यहाँ पे देख सकते हैं, x आपका आंसर हो जाएगा। बहुत आसान सवाल ये भी है, दिमाग का बस खेल है। यहाँ पे जब आप एलसीएम निकाल लेंगे, यानी कि इसको आप भाग देके तो इक्कीस बटे बाईस बचेगा। अभी ये कह रहे हैं कि एक किलोमीटर आपकी दूरी डिस्टेंस रिमेनिंग है, एक्स में से जब आप ये जो चली हुई दूरी घटा देंगे तो ये आपका जब यहाँ पे बाईस माइनस इक्कीस हो जाएगा और आंसर आपका एक्स बचेगा, यानी कि बाईस। अब प्रश्न नंबर फोर्टी टू की ओर चलते हैं। वर्गीकृत आंकड़ों के माध्य अभिकलित करते समय हमें हम मानते हैं कि बारंबारता थ्योरी है, थ्योरी का प्रश्न है। अगर आप गणित पढ़ेंगे तो ज़रूर आपको देखना चाहिए इस प्रकार के प्रश्न को। थोड़ा थ्योरी इसीलिए कहते हैं कि पढ़ना जरूरी। तो वर्गों के वर्गों के वर्ग अंकों पर केंद्रित होते हैं, यानी कि जब आपसे वर्गीकृत आंकड़ों के माध्य अपकलित करते समय आपको बारंबारताओं में वर्गों के वर्ग अंकों पर केंद्रित होना चाहिए। नीचे डिस्क्रिप्शन दिया है, आप इसको देख सकते हैं। प्रश्न नंबर फोर्टी थ्री, नौ सौ तीस दशमलव दो पाँच के वर्गमूल में कौन सा सबसे छोटा अंक घटाया जाए जिससे कि परिणाम एक पूर्ण संख्या बन जाए। 930 का अगर वर्गमूल बनाएंगे तो ये आपका कुछ इस प्रकार से बनेगा, यानी कि तीस दशमलव पाँच का नौ दशमलव नाइन्टी, नौ सौ तीस दशमलव दो पाँच का वर्गमूल बनेगा तीस दशमलव जीरो पाँच। अब इसको क्या करना है कि इस तीस दशमलव जीरो पाँच में क्या करना है आपको जीरो पॉइंट टू इसको पूर्ण करना है ना, तो यहाँ पे पूर्ण देखिए सबसे छोटा भिन्न घटाया जाए जिससे कि पूर्ण अंक बन जाए। ये पूर्ण नहीं है, ये हाफ में है क्योंकि यहाँ पे थर्टी पॉइंट फाइव है, तो थर्टी पॉइंट फाइव में आप क्या करेंगे पॉइंट फाइव घटा देंगे, पॉइंट फाइव मतलब एक बटे दो जब घटा देंगे, भिन्न का एक बटे दो घटा देंगे तो आपका क्या होगा सॉल्यूशन निकल जाएगा। फोर्टी फोर की ओर हम बढ़ रहे हैं। तीन सौ ग्राम चीनी के विलयन में चालीस प्रतिशत चीनी है, कितनी प्रतिशत चीनी मिलाई जाए कि इसके विलयन में पचास प्रतिशत हो जाए। फिर से बहुत सरल सवाल है। तीन सौ ग्राम, तीन सौ ग्राम चीनी है, ये कह रहा है कि जिसमें कि चालीस प्रतिशत चीनी है, चार तीन बारह, एक सौ बीस ग्राम चीनी है, ठीक है, एग्जैक्टली। अब ये कह रहा है कि कितना चीनी मिलाया जाए कि ताकि विलयन में चीनी पचास प्रतिशत हो जाए। तो अब यहाँ पे देखिए, आप जब चीनी मिलाएंगे तो ये विलयन जो 300 ग्राम है, अभी इसकी मात्रा जो है बढ़ेगी। अब इसकी मात्रा बढ़ेगी तो इसको 50 परसेंट करना है। ध्यान दीजिए, इसको कांस्टेंट नहीं रखना है, चीनी बढ़ेगी, एक विलयन क्या होगा कांस्टेंट होगा, आपको चीनी को बढ़ाना है। इसके लिए आपको ये हम आपको दिखा देते हैं जिससे कि आपको थोड़ा सा ज़्यादा क्लियर हो। ये देखिए यहाँ पे आपके सामने विलयन में चीनी की मात्रा कितनी है आप देख सकते हैं। विलयन में एक्स ग्राम चीनी मिलाई जाती है तो ये आपका देखिए पचास प्रतिशत बनाना है। तो ये सिंपल सा सवाल है, ये कह रहा है कि 120 ग्राम चीनी आपके पहले मौजूद है 300 में, अब जैसे कि हमने निकाला था 300 गुणे चालीस बटे सौ, एक सौ बीस ग्राम ये, और 300 प्लस एक्स बराबर आपका क्या हो जाएगा 100। यहाँ पे पचास बटे सौ यानी कि पचास प्रतिशत आपको चीनी का घोल बनाना है, 120 ये। तो आप क्या करेंगे, तिर्यक गुणा कर देंगे, आपका आंसर निकल जाएगा। तो यहाँ पे तीन पचे, यहाँ पे देखिए सिंपल सा किया गया है, 120 प्लस एक्स 300 प्लस एक्स, इसको आप काट देंगे तो ये एक बटे दो हो जाएगा। यहाँ पे जैसा कि है, आप तिर्यक आप गुणा कर देंगे, दो सौ, एक सौ बीस दूना दो सौ चालीस और टू एक्स हो जाएगा, ये थर्ड थ्री हंड्रेड हो जाएगा और एक्स हो जाएगा। जब भी आप इसको क्या करेंगे, एक्स को एक तरफ ले जाएंगे, टू एक्स माइनस एक्स बराबर three hundred minus two forty हो जाएगा, एक्स बराबर सिक्सटी ग्राम। यदि आप सिक्सटी ग्राम चीनी के घोल को और मिला देंगे तो आपका विलयन पचास प्रतिशत हो जाएगा। ये चीज़ आपको अब यहाँ पे 120 था तो आपको ध्यान देना है कि 360 हो जाएगा, आप 300 था तो 60 जोड़ देंगे 360 हो जाएगा, और ये 120 था तो आपका 60 यहाँ पे जोड़ देंगे तो 180, यानी कि अठारह दूना छत्तीस, यानी कि 50 प्रतिशत आपका विलयन हो चुका है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 45 आपकी स्क्रीन पे ये रहा। किसी संख्या में आठ जोड़ने, आठ प्रतिशत जोड़ने पर और तीन प्रतिशत घटाने के में संख्याओं का अंतर क्या है, 407 है। अब देखिए फिर से आपके एग्जामिनर दिमाग से खेल गया है। एक्स आपके सामने है, एक्स में ये क्या कह रहा है कि एक्स में आपने एक सौ आठ प्रतिशत जोड़ दिया और उसी एक्स में, में आपके क्या कर दिया कि तीन प्रतिशत क्या कर दिया, संतानवे कर दिया, यानी कि इसको घटा दिया। अब ये कह रहा है कि ये 407 है। अब आपको देखना है कि इन आपको कुछ नहीं करना है, इस डिफरेंस को इस डिफरेंस को जोड़ लेना है, दोनों का डिफरेंस क्या हो जाएगा, इसको आपको कुछ नहीं करना है, इनको इनको जोड़ लीजिए, आपका ग्यारह एक्स हो जाएगा और बटे आपका सौ, किसी भी एक्स में जो डिफरेंस होता है हंड्रेड में होता है, ये 407 हो गया। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए तो मल्टीप्लिकेशन में आप यहाँ पे देख सकते हैं 407 आपका यहाँ हो जाएगा, गुणे नीचे से आपका ये हो जाएगा भागे सौ, यानी कि सैंतीस सौ आपका सही आंसर होगा। प्रश्न नंबर 46 की ओर बढ़ते हैं। ये वैल्यू है पाँच सही तीन बटे चार के योगफल, इतनी तीन वैल्यू है आपके पास, चार सही चार बटे पाँच और सात सही तीन बटे योगफल में कौन सा भिन्न जोड़ा जाए ताकि परिणाम एक पूर्ण संख्या बन सके। तो तीनों को आप क्या कर लीजिए, पहले जोड़ लीजिए। जोड़ने के बाद आपके देखिए यहाँ पे पाँच चार सात, पाँच सात पाँच चार नौ सात सोलह हो जाएगा, सोलह। और इन तीनों वैल्यू को आप क्या करेंगे, ऐड करेंगे। जब तीनों को आप ऐड कर देंगे तो कुछ इस प्रकार से बनेगा, यानी कि सतहत्तर बटे चालीस, सतहत्तर बटे चालीस को आप क्या करेंगे, यहाँ पे चालीस से कम चालीस हो जाएगा, यानी कि एक यहाँ पे फिर जुड़ जाएगा, यहाँ पे सैंतीस बटे चालीस हो जाएगा। अब यहाँ पे सैंतीस बटे चालीस, सोलह प्लस एक सत्रह, और सत्रह सत्रह प्लस यहाँ पे सैंतीस बटे चालीस हो जाएगा। तो पूर्ण संख्या में अब एक इसको क्या करना है, घटा देना है। ए, तो यहाँ पे एक minus thirty seven by forty को घटा देना है। तो पूर्ण संख्या प्राप्त करने के लिए हमें क्या करना है कि तीन यहाँ पे क्या हो जाएगा कि तीन बटे चालीस को हमें लाना होगा, तब ये पूर्ण संख्या बनेगी। अब हम आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर फोर्टी सेवन की ओर। कोई व्यक्ति कोई व्यक्ति रुपए आठ की दस वस्तुएँ खरीदता और उन्हें, देखिए सिंपल सी बात है, एक और सवाल यहाँ पे सिंपल सा है। ये कह रहा है कि कोई व्यक्ति आठ रुपए में दस वस्तु खरीदता है, तो आठ रुपए में दस वस्तु खरीदेगा, इसका मतलब प्रत्येक वस्तु कितने की उसे पड़ रही, पॉइंट एट जीरो की, ठीक। और ये बेचता कितने में, एक दशमलव दो पाँच में बेचता है। तो सिंपल से दो डिफरेंस आपके सामने यहाँ पे निकल के आते हैं। देखिए एक दशमलव दो पाँच में मतलब कि प्रत्येक वस्तु में वो क्या कर रहा है, जीरो पॉइंट फोर फाइव का, यानी कि पॉइंट अस्सी का उसने खरीदा और एक दशमलव दो पाँच का, यानी कि पॉइंट फोर फाइव उसने क्या है अस्सी पैसे में लाभ कमा लिए। तो जीरो पॉइंट फोर फाइव ये लाभ कमा रहा है, कितनी लागत लगा के जीरो पॉइंट एट जीरो गुणे सौ प्रतिशत में निकालना है, तो ये आपका कट जाएगा। इसको आप बीस चौक अस्सी कर लीजिए, बीस पंचे सौ कर लीजिए, चार से आप इसको करेंगे तो ये आपका थोड़ा पॉइंट में जाएगा, यानी कि जब आप इसको अब यहाँ पे आप छोड़ के इसको गुणा कर देंगे तो अब इसको डायरेक्ट आप या तो पैंतालीस सौ बटे अस्सी कर दीजिए, तो यहाँ पे दो सौ पच्चीस बटे चार यानी कि छप्पन दशमलव एक बटे चार का वो लाभ कमाएगा। ये भी सिंपल सा सवाल है, देख लीजिए। आगे बढ़ते हैं हम प्रश्न नंबर फोर्टी एट की ओर। ये हमारा बजट से पहले किसी कार्य की कीमत तीस प्रतिशत बढ़ाई जाती है और बजट में फिर दस प्रतिशत की बढ़ाई जाती है। यानी कि कोई वस्तु है, यहाँ पे देखिए सौ रुपये थी, उसको क्या कर दिया, तीस प्रतिशत बढ़ा दिया गया। तीस प्रतिशत सौ का कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा, यानी कि एक सौ थर्टी हो जाएगा। अब बजट के बाद फिर दस प्रतिशत, यानी दस प्रतिशत जब ये कह रहा है कि वो मूल कीमत में दस प्रतिशत नहीं बढ़ाई गई है, इसने कहा कि फिर से बढ़ा दिए गए, यानी कि जो वैल्यू है उसमें क्या हो गई, जो वर्तमान मूल्य है उसमें फिर दस प्रतिशत की बढ़ोतरी कर दी गई। तो अब एक सौ तीस में कितना हो जाएगा, आपको दस प्रतिशत निकालना है, तो ये हो जाएगा तेरह हो जाएगा। अब तेरह अगर आप यहाँ पर जोड़ेंगे तो एक सौ तीस प्लस तेरह हो जाएगा, यानी कि वन फोर्टी थ्री। तो वन हंड्रेड पहले था, वन फोर्टी थ्री में से घटा देंगे, माइनस हंड्रेड कर देंगे, फोर्टी थ्री परसेंट जो है प्राइस क्या हो जाएगा, कुल जो होगा टोटल इंक्रीजमेंट होगा। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर फोर्टी नाइन की ओर। यदि सत्ताईस X nine by three x और वन बाई एक्स की घात फोर का मान क्या होगा। तो यहाँ पे भी दो चीज़ें हैं, सिंपल सी हैं। देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है कि सत्ताईस एक्स, ये सारी वैल्यू हैं। इसने क्या किया है सवाल में कि सत्ताईस की यहाँ पे देखिए आपको इस प्रकार से कुछ वैल्यू पुट कर लिया है, यानी कि तीन तिकाई नौ त्रिक सत्ताईस, आप इसको सत्ताईस को आप क्या कर सकते हैं, किस प्रकार से लिख सकते हैं, तीन की घातें थ्री थर्टी थ्री एक्स कर सकते हैं। इसी प्रकार से नौ को आप कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, थ्री, और यहाँ पे क्या कर सकते हैं, तीन की घातें एक्स कर सकते हैं, यानी कि एक्स वहाँ पे आप लगा सकते हैं। इसको आप इस प्रकार से कर सकते हैं। अब यहाँ पे बराबर नाइन कर दिया गया। अब इन दोनों को यहाँ पे आप क्या कर लीजिए, ऐड कर लीजिए। तो यहाँ पे three three x plus x क्या हो जाएगा, यहाँ पे फोर एक्स हो जाएगा। तो तीन का यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखिए तीन तिकाई नौ, तो ये तीन हो जाएगा। अब यहाँ पे आप तुलना करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, फोर एक्स हो जाएगा, तीन तीन आपकी वैल्यू क्या हो जाएगी, कैंसिल हो जाएगी। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, फोर एक्स हो जाएगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो यहाँ पे फोर एक्स बराबर टू, तो यानी कि जब आप इसको करेंगे, सॉल्व करेंगे तो फोर एक्स यानी कि यहाँ पे एक्स बराबर क्या हो जाएगा, टू बाई फोर हो जाएगा। यानी कि यहाँ पे क्या वैल्यू हो जाएगी, एक्स बराबर वन बाई टू हो जाएगी। अब जब वन बाई टू हो जाएगी और यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, फोर एक्स की वैल्यू है फोर, एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी फोर हो जाएगी। तो वन बाई एक्स की घात फोर, अब एक्स की वैल्यू हमें मिल चुकी है तो यहाँ पे आप रख दीजिए एक बटे दो की घात है फोर, ऊपर एक आप रख देंगे तो ये आपका एक बटे दो ये हो जाएगा दो, दो हो जाएगा। अब दो का फिर से आप स्क्वायर कर देंगे तो दो घात चार यानी कि दो दूना चार दूना सोलह, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह हो जाएगा। ये आपका प्रश्न नंबर फोर्टी नाइन रहा। अब हम लास्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं जो कि पच्चीस प्रश्न होता है, आप सभी को पता है। उसके बाद हम जीएस में आएंगे। कोई धनराशि साधारण ब्याज से दस वर्षों में दुगनी हो जाती है, दस प्रतिशत का ब्याज है तो आप दस गुणे दस करेंगे तो सौ हो जाएगा, यानी कि अपने राज का जो होगा दुगना हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा आपका, देखिए सिंपल सी बात है, कोई धनराशि दस वर्षों में दुगनी हो जाती है तो दस प्रतिशत जब ब्याज की राशि होगी तो दस वर्षों में क्या हो जाएगा, दस धाम में सौ हो जाएगा, यानी कोई जो मूलधन होगा वो सौ होगा, सौ का सौ आपका बढ़ जाएगा, यानी कि दुगना हो गया। सिंपल सा सवाल है, बहुत माथा पच्ची नहीं करना है। यही अगर पाँच वर्ष होता तो बीस पंचे सौ हो जाता, यही अगर आपका बीस वर्ष होता तो बीस पंचे सौ हो जाता। सिंपल सा सवाल है। अब हम जीएस की ओर बढ़ते हैं। यहाँ से हम थोड़ा सा स्पीड पकड़ेंगे क्योंकि मैथमेटिक्स जो है एक बात, केंद्र सरकार द्वारा विकास के व्यय में शामिल नहीं किया जाता है। विकास, देखिए दो प्रकार के व्यय होते हैं, एक विकासी व्यय होते हैं, योजनागत जो व्यय होते हैं, एक गैर योजनागत व्यय होते हैं। तो योजनागत व्यय में एक योजना के तहत विकास के जो विभिन्न कार्यों में जो पैसा लगाया जाता है वो विकास व्यय होता है। जो अनुत्पादक व्यय होते हैं, जो उत्पादक व्यय होते हैं वो विकास व्यय होते हैं। जो अनुत्पादक व्यय होते हैं, नीचे जब दिखने लगता होगा ना, नहीं अच्छा लगता। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि केंद्र सरकार के विकास व्यय में शामिल नहीं है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, रक्षा व्यय जो है वो अनुत्पादक व्यय में आता है, यानी कि जिसका उत्पादन, यानी कि जिसका आप जहाँ पैसा लगाते हैं वहाँ से आपको वापस नहीं प्राप्त होता है, तो वो क्या होता है, अनुत्पादक व्यय, यानी कि गैर विकासात्मक व्यय होते हैं। तो रक्षा व्यय, बाकी तीनों व्यय क्या हैं, विकासात्मक व्यय हैं। आगे हम बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 52। हमारे रुधिर में ऑक्सीजन का परिवहन एक प्रोटीन होता है जिसका नाम होता है। तो जो रुधिर में जो हमारा रुधिर होता है उसमें ऑक्सीजन के परिवहन का कार्य जो है हीमोग्लोबिन द्वारा होता है। तो इसमें ये आपका आंसर हो जाएगा। नीचे आप डिस्क्रिप्शन में देख लीजिए, जीएस के पोर्शन हम थोड़ा सा जल्दी जल्दी करेंगे। अंतर्राष्ट्रीय गमन माइग्रेशन क्या है? अंतर्राष्ट्रीय गमन का मतलब इंटरनेशनल गमन होता है। आप एक स्थान से, एक देश से जो दूसरे देश पे जाते हैं वो इंटरनेशनल होता है। और राज्यीय गमन जो है, मतलब कि राष्ट्रीय गमन एक राज्य के एक देश के एक स्थान से दूसरे स्थान पे जाते हैं, तो प्रवासन या माइग्रेशन कहलाता है। यहाँ पे आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। अब आगे हम बढ़ते हैं प्रश्न नंबर फिफ्टी फोर की ओर। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे प्रश्न नंबर फिफ्टी फोर आपके स्क्रीन पे ये रहा। सॉफ्ट बैंक और फॉक्स फॉक्सकॉन टेक्नोलॉजी ने 10 वर्षों के लिए, ये उस समय करंट का क्वेश्चन था इसलिए हम इसको नहीं करेंगे, ये भी करंट का क्वेश्चन था, हालांकि याद कर लीजिए। नेपाल में उस समय 2015 में एक त्रासदी आई थी, भूकंप बहुत भयंकर आया था, जिसके रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए भारत ने मैत्री ऑपरेशन चलाया था। लोकसभा में चुनाव बनने के लिए न्यूनतम 25 वर्षों की आयु होनी चाहिए। राज्यसभा में ये 30 वर्ष ही है। सबसे कम जो है प्रधान बनने के लिए 21 वर्ष चाहिए और ज़्यादातर जगहों पे 25 वर्ष। बाकी देश में राज्यसभा के लिए senior member of parliament 30 years होता है। राष्ट्रपति के लिए 35 साल होता है, प्रधानमंत्री के लिए भी 25 साल होता है जब वो संसद सदस्य होता है। 16 अगस्त 1946 को प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस मनाया गया, तो इसका सही आंसर होगा मुस्लिम लीग के द्वारा मनाया गया, क्योंकि जब बात ये हुई थी कि भारत और पाकिस्तान को अलग नहीं हुआ था, तो इन्होंने क्या किया था कि जो प्रत्यक्ष जो प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस मनाया जाए, यानी कि भारत का विरोध किया गया, आज़ादी का विरोध किया गया। चौरी चौरा कांड कहाँ हुई थी, कब हुई थी? गोरखपुर में हुई थी, 5 फरवरी 1922 को हुई थी। ए, क्या हुआ था कि पुलिसों पे कुछ जो आंदोलनकारी थे वो शांतिपूर्वक आंदोलन कर रहे थे, जिसमें निहत्थे थे, तो पुलिस ने उन पे क्या चलाई थी, गोली चलाई थी। अब पुलिस ने क्या करी, गोली चला दी, तो गोली चलाने के विरोध में पूरे जो लोग थे वो एक थाने में इकट्ठा होकर थाने को आग लगा दी। करीब 22 जो पुलिसकर्मी थे वो क्या हो गए, वो जल कर खाक हो गए। ये देखिए 22 पुलिसकर्मियों को जल कर खाक हो गई, जिसके उसमें फिर महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को रोक दिया था। निम्नलिखित में सबसे अधिक ऋण विद्युतीय तत्व कौन सा है? तो इसमें फ्लूओरिन जो है ऋण विद्युतीय तत्व है, सबसे अधिक की बात की जा रही है, इसलिए आपको ध्यान देना होगा। किस देश ने कोपा 2015 करंट का क्वेश्चन है, भूल जाइए 2015 का है। निम्नलिखित में से कैबिनेट स्तर का कौन होता है? तो कैबिनेट स्तर का विपक्ष का नेता होता है, उसे कैबिनेट मंत्री का दर्जा प्राप्त होता है। प्रायद्वीपीय भारत में दक्षिणी छोर कन्याकुमारी है, कन्याकुमारी स्थित है। तो कन्याकुमारी आपको पता है कि यहाँ पे भूमध्य रेखा के उत्तर में अवस्थित है, ये चीज़ आपको देखना होगा, यानी कि ये मध्य रेखा है इसके उत्तर में है, यानी कि भूमध्य सागर रेखा जो है वो है आपकी विषुवत रेखा जिसे आप कहते हैं, उसके उत्तर में है। प्रश्न नंबर आगे बढ़ते हैं 63 की ओर। प्रश्न नंबर 63 आपकी स्क्रीन पे ये रहा। वह कौन सा स्थान है जहां पर अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर की मृत्यु हुई थी? तो उसकी मृत्यु जो है रंगून में। क्या हुआ कि उन्नीस सौ सत्तावन, अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति हुई तो इसको गिरफ्तार करके रंगून भेज दिया गया था, वहीं पे इसकी मृत्यु हो गई थी। तो ये है आपका सविनय अवज्ञा आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन का जो है दांडी यात्रा, यानी कि नमक कर के विरोध, नमक, नमक कर का विरोध जो है वो हुआ था। अब आगे हम देखते हैं यहाँ पे पैंसठ, भारत की उच्चतम वार्षिक वर्षा कहाँ होती है? तो ये आपका मासिनराम मेघालय है, जहाँ पे करीब की प्रतिवर्ष 1300 सेंटीमीटर वर्षा होती है। इसके पहले जो है चेरापूंजी था, चेरापूंजी भी वहीं मेघालय में था, दोनों आसपास हैं। यहाँ पे अब ज़्यादा वर्षा होती है। विश्व की सर्वाधिक वर्षा है, यहाँ की भारत की वर्षा ही नहीं, विश्व की सर्वाधिक वर्षा है। आगे प्रश्न नंबर 66 है, एनपीपी से क्या तात्पर्य है? तो एनपीपी यहाँ पे आपको नेशनल जो है पॉपुलेशन नीति है, ये आपको इस साल जो जनगणना होगी यहाँ पे काफ़ी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल सकती हैं, तो इसको आपको यहाँ याद रखना है। पेज नंबर 67 क्या है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट काउंसिल अध्यक्ष, करंट का क्वेश्चन है, याद रखिएगा, याद नहीं रखना है इस समय, इस समय जो इस समय करंट को आपको देखना है, इसलिए यहाँ पे आपको उसको ध्यान नहीं देना है। अब आगे हम बढ़ते हैं प्रश्न नंबर नेक्स्ट की ओर। प्रश्न नंबर नेक्स्ट आप देखेंगे यहाँ पे तो आपके सामने है अड़सठ जून 2015 के चौथे सप्ताह में, ये भी करंट का क्वेश्चन है, इसको आप छोड़ दीजिए इस समय, क्योंकि करंट आपको इस समय का देख। आच्छादन अनावरण पर किसी पदार्थ में वायु की नमी का अवशोषण करने के गुण को क्या कहा जाता है? प्रस्वेदन क्या होता है? क्या होता है कि वायु जो होती है वो अपने अंदर क्या होती है, नमी धारण करती है। जब नमी धारण करती है तो जो वो किसी भी पदार्थ में जो होती है वायु के माध्यम से उसमें नमी होती है, तो नमी के हुई प्रस्वेदन करते हैं। जैसे आप ब्रेड लाते हैं तो क्या होता है, जब उसे आप खुले में रख देते हैं, बिस्कुट रख देते हैं, तो हवा की नमी के माध्यम से, उसमें पानी नहीं डालिए लेकिन हवा की नमी के माध्यम से वो क्या हो जाता है कि गीला हो जाता है। दालें किसका अच्छा स्रोत है? दालें प्रोटीन का अच्छा स्रोत है। भारत दालों के उत्पादन में नंबर वन है, उपभोग में नंबर वन है और आयात में, इन तीनों में नंबर वन है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। मथुरा डिगबोई और पानीपत परिष्करणशालाएं किसके द्वारा स्थापित की गई हैं? तो इसका सही आंसर होगा आई ओ सी एल, यानी कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन द्वारा मथुरा डिगबोई और पानीपत जो तेल शोधन कारखाना है यहाँ पे लगाया गया है। पर नंबर सेवेंटी आपके सामने है, निम्नलिखित में से किसको संविधान की आत्मा के रूप में माना गया है? निम्नलिखित में से संविधान की आत्मा किसको कहा गया है? तो आपका सही है प्रस्तावना को जो है संविधान की आत्मा कहा गया है, इसको भीमराव अंबेडकर ने कहा था। चलिए प्रश्न नंबर सेवेंटी थ्री की ओर बढ़ते हैं, तो यहाँ पे आप देख पाएंगे प्रश्न नंबर सेवेंटी थ्री आपकी स्क्रीन पे है। शतपथ ब्राह्मण और तैत्तिरीय ब्राह्मण जो हैं किसके मूल पाठ हैं? तो ये यजुर्वेद के मूल पाठ हैं। ढालू ढलान, ढालू सड़क पर पत्थर ढुलकना ऊर्ध्व ऊपर की ओर उठने में अधिक आसान होता है, क्योंकि सिंपल सी बात है कि जब पत्थर लुढ़कने में किया गया कार्य उसकी अपे उठाने की अपेक्षा कम है। जब आप किसी को धक्का देंगे तो वो आसानी से खिसक जाएगा, जबकि उठाएंगे तो वो ज़्यादा फोर्स लेगा। तो ये इसका सही आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सी समिति मूल कर्तव्यों को संविधान में सम्मिलित करने का सुझाव दिया? तो स्वर्ण सिंह समिति के आधार पर ही उन्नीस सौ छिहत्तर में जो है संविधान संशोधन किए गए थे, जिसमें कि पहली बार जो है मूल कर्तव्य यानी कि फंडामेंटल ड्यूटीज को जोड़ा गया था। नीचे बयालीसवां संविधान संशोधन है। अब ये आपका हो गया प्रश्न नंबर पचहत्तर हो गए हैं, यानी कि अब जीएस का पार्ट खत्म होता है। अंतिम पार्ट हमारा ग्रामीण परिवेश का बचता है।
ये उस समय का जो 2014 में प्रधानमंत्री की सरकार बनी थी उसमें करंट का क्वेश्चन था, हालांकि ये पूछ सकता है। तो ये जो टारगेट हमारा 2022 का है, शौचा 2019 का जो शौचालय का टारगेट था, इसमें कि हर घर में शौचालय हो, यानी कि शौच मुक्त मतलब खुले से शौच मुक्त भारत हो। तो नंबर सत्तर क्या है, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में कित प्रति वर्ग किलोमीटर कितने की जनसंख्या निवास करती है? तो इम्पोर्टेंट प्रश्न है क्योंकि जनसंख्या संबंधित है, तो इसका सही आंसर होगा आपका आठ सौ उनतीस व्यक्ति जो है उत्तर प्रदेश में निवास करते हैं प्रति वर्ग किलोमीटर। राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम N R D W P के अंतर्गत 2022 तक देश के हर ग्रामीण व्यक्ति को घरेलू परिसरों में घरों पर क्षैतिज ऊर्ध्वाधर 50 मीटर की दूरी पर कितने लीटर पानी उपलब्ध कराया जाएगा? तो इसका जो सही आंसर होगा 70 लीटर होगा। उत्तर प्रदेश में 75 जिलों में कुल कितने मंडल है? तो 18 मंडल और 75 जिले हैं, तो इसका सही आंसर सी होगा। सामाजिक वानिकी कार्यक्रम उद्योग निम्नलिखित में से सभी बड़े पैमाने पर वृक्षारोपण है। इसका सही आंसर होगा नौ नगरीय औद्योगिक संपदाओं में, जो नगरी में नगरों में औद्योगिक संस्थान है उनमें जो है सामाजिक वानिकी का कार्यक्रम चलाया गया। उत्तर प्रदेश में किस वर्ष किस वर्ष जो है M G R N A यानी कि मनरेगा का प्रारंभ हुआ? तो इसका सही आंसर होगा 2006। प्रश्न नंबर 82 की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश भारत का को कौन सा स्थान है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर आप बात करते हैं तो इसका सही आंसर होगा चौथा स्थान है, पहला राजस्थान है। आंध्र प्रदेश के विभाजन यानी कि तेलंगाना बनने के बाद इसका जो स्थान, तो पहले तेलंगाना बनने के पहले इसका स्थान जो है पांचवा था, लेकिन जब तेलंगाना राजस्थान मध्य प्रदेश महाराष्ट्र के बाद इसका स्थान अब चौथा हो गया है। नौवीं पंचवर्षीय योजना में बीपीएल के लिए निश्चित पारिवारिक आय की जो घोषणा की गई थी वो ट्वेंटी हज़ार थी। पर नंबर एटी फोर क्या है, उत्तर प्रदेश में रेल इंजन संयंत्र कहाँ है? तो मुगल सराय में रेल इंजन संयंत्र है। गोरख आपका वाराणसी में भी है रेल इंजन कारखाना यानी कि डी एल डब्ल्यू है, याद रखिएगा। रेल इंजन संयंत्र यहाँ पे है। पचासी उत्तर प्रदेश के राजमार्ग भू नियंत्रण अधिनियम कब पारित किया गया था? तो 1945 में पारित किया गया। प्रश्न नंबर छियासी, अंबेडकर विशेष रोजगार योजना के अंतर्गत सामान्य श्रेणी के लाभार्थियों के लिए उपलब्ध कराने के लिए प्रति इकाई जो सब्सिडी की बात की गई थी वो थी आपकी 25% यानी कि पचहत्तर सौ रुपये। अब हम आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 88 की ओर। तो प्रश्न नंबर 88 आपके सामने, प्रश्न नंबर 87 आपके सामने ये है। माध्यान्ह भोजन कार्यक्रम के अंतर्गत माध्यान्ह भोजन में पकाने व परोसने के लिए उपभोग करने में स्वच्छता को ध्यान रखने के लिए जांच पड़ताल के लिए दैनिक आवृत्ति करनी चाहिए, यानी कि डेली जांच पड़ताल करना आवश्यक है। माध्यान्ह भोजन कार्यक्रम 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को भारत एवं राज्य सरकार के प्रयासों से की गई थी, ये हो चुका है। प्रश्न नंबर 80, एक ग्राम पंचायत में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत, तैंतीस प्रतिशत, एक बटे तीन प्रतिशत सीटें जो हैं आरक्षित हैं तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा। उत्तर प्रदेश में राज्य के वित्तीय स्वास्थ्य की देखरेख करने के लिए सरकारी लेन देनों में पारदर्शिता के लिए कौन सी वेबसाइट बनाई गई? तो इसका सही आंसर होगा कोसवानी। प्रश्न नंबर 90 है, मध्य भारत के में एक बीघा कितने हेक्टेयर के बराबर होता है? तो ये इंपॉर्टेंट है, 0.2529, यानी कि मध्य भारत में एक बीघा बराबर 0.2529, यानी कि इसका मतलब करीब चार, एक बीघा बराबर एक हेक्टेयर बराबर चार बीघे। प्रश्न नंबर 91 आपके प्रसिद्ध बांसुरी प्रसिद्ध बांसुरी प्रसिद्ध बांसुरी वादक हरिप्रसाद चौरसिया का जन्म कहाँ हुआ था? तो उत्तर प्रदेश की सीरीज हमने कराई है, देख लीजिए एक एक वीडियो गिन के आप। उत्तर प्रदेश सीरीज में हम आपको काफ़ी कुछ और लेके आने वाले हैं। तो लोकनाथ इलाहाबाद इसका सही आंसर होगा। नब्बे बधाई कौन सी विधा है? तो बधाई की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे बधाई आप देख पाएंगे कि बुंदेलखंड का एक लोकगीत है। 2014-15 में भारत कुल खाद्यान्न उत्पादन करंट का पूछेगा, इसको आप छोड़ दीजिए। धान का न्यूनतम समर्थक मूल्य ये भी ओल्ड है, इस समय करीब अठारह सौ पचास रुपये है, इसको ध्यान रखिएगा। तिरानवे पूर्ति अपनी मांग का सृजन स्वयं करती है, ये जेबी से का कथन है। आगे हम बढ़ते हैं यहाँ पे प्रश्न नंबर 94 की तरफ। प्रश्न नंबर 94 आप देखेंगे, माई कंट्री माई लाइफ किसकी आत्मकथा है? तो my country my life Lal Krishna Advani की आत्मकथा है। भारतीय राज्य में भारतीय राज्य की कौन से मुख्यमंत्री अपनी विरोधी पार्टी के अध्यक्ष से अध्यक्ष से क्या थी, विवाहित थी? तो यहाँ पे आपको ध्यान देना है। पंखा में यहाँ पे देखिए भारतीय राज्य की जो है मुख्यमंत्री जो कि अपनी विपक्षी पार्टी से, तो इसका सुचेता कृपलानी होगा सही आंसर। मैगी नूडल्स जिन्हें प्रतिबंधित किया गया था भारत में पिछले दिनों, उस समय काफ़ी प्रचलन में था ये इशू, तो इसका जो है प्रचलित किए गए थे, तो इसका जो अठारह सौ साठ के दशक में स्विट्जरलैंड में इसको प्रचारित किया गया था। संतान में भारत की अन्य भाषाओं के गज, नंथंग, वादी या आदि जोहर जैसे शिष्टाचार शब्दों के क्या अर्थ हैं? तो इसका सही आंसर होगा धन्यवाद। 98 प्रधानमंत्री द्वारा घोषित निम्नलिखित योजनाओं में से कौन सी 9 मई 2015 को प्रारंभ नहीं की गई? तो इसका सही आंसर क्या होगा? प्रधानमंत्री आवास योजना। तो ये इसका स्क्रिप्शन रहा है। दो प्रश्न छूट रहे हैं, दो प्रश्न हमको थोड़ा सा सही से नहीं थे, क्लियर हमको नहीं मिल पाए थे, इस वजह से हम नहीं करा रहे हैं। तो ये आपके लेखपाल भर्ती के जो 2015 का पेपर था प्रथम शिफ्ट का, इसको हम करा दिए हैं, आप देख लीजिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलेगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।